हेलो, जय हिंद। कैसे हैं आप सब लोग? आज की क्लास में राम सिंह यादव की नई वाली बुक के gk के सारे क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। ये क्लास आपकी मैराथन क्लास होगी। इसमें हम सेट एक से लेकर सेट पचास तक के gk के सारे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। आपको वीडियो पूरा देखना है और प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर आपको लाइव चैट में कमेंट करना है। जब भी आपका एग्ज़ाम होता है उससे पहले आपको इसको कम से कम दो या तीन बार देखकर ज़रूर जाना है, इससे आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। चलिए शुरू करते हैं।
पहले सेट का पहला क्वेश्चन है, पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठा किसके द्वारा पराजित हुए थे? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठा किसके द्वारा पराजित हुए थे? इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर थ्री, अहमद शाह अब्दाली के द्वारा। अब आप मुझे बताइए, पानीपत की जो तीसरी लड़ाई थी ये कब हुई थी? ये हुई थी सत्रह सौ इकसठ में। कब हुई थी? सत्रह सौ इकसठ में। इससे पहले जो पहली लड़ाई थी वो कब हुई थी? पंद्रह सौ छब्बीस में, और ये बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुई थी। दूसरी लड़ाई पानीपत की कब हुई थी? ये हुई थी पंद्रह सौ छप्पन में, और ये किसके बीच हुई थी? अकबर और हेमू के बीच हुई थी। चलिए अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश की राजधानी कौन सी है? हिमाचल प्रदेश की राजधानी कौन सी है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर बी, शिमला में। हिमाचल प्रदेश की राजधानी कहाँ है? शिमला। अगला है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है किसने कहा था? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, बाल गंगाधर तिलक ने कहा था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। अगला क्वेश्चन आप पढ़िए, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का मुख्यालय कहाँ पर है? आईसीसी का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? आईसीसी का हेडक्वार्टर, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? तो जल्दी से मुझे आंसर बताइए। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दुबई में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। जितने भी लोगों का answer option number A Bengaluru है उनका एकदम सही आंसर ये हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, रामायण ग्रंथ किसने लिखा था? जल्दी से आप कमेंट कीजिए कि रामायण ग्रंथ किसने लिखा था। ये लिखा था आपका ऑप्शन नंबर एक, वाल्मीकि ने। अगला क्वेश्चन है, सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सूर्य मंदिर कहाँ पर स्थित है? ये स्थित आपका है कोणार्क, उड़ीसा में। ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत, पाकिस्तान और श्रीलंका के अलावा वह कौन सा एशियाई देश है जहां की मुद्रा रुपया है? जल्दी से बताइए, भारत, पाकिस्तान और श्रीलंका के अलावा वह कौन सा देश है जिसकी मुद्रा क्या है? रुपया है। तो यह देश है आपका ऑप्शन नंबर बी नेपाल। जितने लोगों ने भी लिखा था उनका आंसर एकदम सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कोरोना वायरस का आधिकारिक नाम क्या है? ये सभी को पता होना चाहिए, कोरोना वायरस को का आधिकारिक नाम क्या है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर कोविड नाइन्टीन। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध गीत सारे जहां से अच्छा की रचना किसकी है? तो आप बताइए सारे जहां से अच्छा किसने लिखा है? तो जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर आपका होगा option number B Mohammad Iqbal ने। सारे जहां से अच्छा किसने लिखा है? मोहम्मद इकबाल ने। अगला क्वेश्चन है, पवित्र ग्रंथ गीता किसके द्वारा लिखी गई थी? जल्दी से अपना आंसर बताइए, पवित्र ग्रंथ गीता किसके द्वारा लिखी गई थी? आंसर अपना कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री वेद व्यास ने लिखी थी गीता। अगला क्वेश्चन है, भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की? जल्दी से इसका आंसर बताइए, भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो ये स्थापना की थी ऑप्शन नंबर एक बाबर ने। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध कामाख्या देवी मंदिर किस राज्य में स्थित है? जल्दी से इसका आंसर बताइए। इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर फोर असम। कामाख्या देवी का मंदिर कहाँ पर है? असम में। अगला क्वेश्चन है, सर्वोच्च गैर सैनिक वीरता पुरस्कार पदक कौन सा है? सर्वोच्च गैर सैनिक वीरता पुरस्कार कौन सा है? तो जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर डी अशोक चक्र क्या है? सर्वोच्च गैर सैनिक वीरता पुरस्कार है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका है, मार्क्सवाद का मुख्य समर्थक किसे माना जाता है? तो जल्दी से अपना आंसर बताइए, मार्क्सवाद का जो मुख्य समर्थक है वो कौन है? तो ये थे आपके ऑप्शन नंबर बी, मार्क्सवाद के जो मुख्य समर्थक थे कार्ल मार्क्स। दूसरे सेट का पहला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लाइव चैट में आपको अपना आंसर कमेंट करना है। जल्दी से अपना आंसर दीजिए। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये आपका स्थित है option number B New York America में। ठीक है, कहाँ पर स्थित है? न्यूयॉर्क अमेरिका में। अब आपको बताना है संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी?
इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को, ठीक है। कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 को। चलिए अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो ये सभी को पता होगा, ऑप्शन नंबर ए 2 अक्टूबर, ठीक है। महात्मा गांधी जी की जयंती के उपलक्ष्य में इसको मनाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पानीपत का तीसरा युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पानीपत का तीसरा युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 1761 में, ठीक है। अब आपको बताना है पानीपत की जो पहली लड़ाई थी वो कब हुई थी? 1526 में। पानीपत की जो दूसरी लड़ाई थी वो कब हुई थी? 1556 में। और जो पानीपत की तीसरी लड़ाई थी वो हुई थी 1761 में। और तीसरी लड़ाई में अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को पराजित किया था।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय नगद मुद्रा के नोट किस शहर में छपते हैं? भारतीय नगद मुद्रा के नोट किस शहर में छपते हैं? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर होगा option number B, Nashik, Maharashtra में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसे लेडी विद द लैंप के नाम से जाना जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। निम्न में से किसे लेडी विद द लैंप के नाम से जाना जाता है? इसका राइट आंसर आपका होगा option number C, Florence Nightingale. इनको जो है लेडी विद द लैंप के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, फतेहपुर सीकरी किस शासक द्वारा बनाया गया था? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, फतेहपुर सीकरी किस शासक द्वारा बनाया गया था? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए, अकबर ने जो है फतेहपुर सीकरी को बनवाया था। अगला क्वेश्चन है, रूफ ऑफ द वर्ल्ड किस स्थान को कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रूफ ऑफ द वर्ल्ड किस शहर को कहा जाता है, किस स्थान को कहा जाता है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर 4, तिब्बत को। निम्नलिखित में से कौन सी नदी का उद्गम स्थल अमरकंटक है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इनमें से कौन सी नदी का उद्गम स्थान अमरकंटक है?
इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए, नर्मदा नदी का, ठीक है। नर्मदा नदी जो है मध्य प्रदेश की अमरकंटक पहाड़ियों से निकलती है। ये अमरकंटक जो पहाड़ियां हैं ये कहाँ पर हैं? ये आपकी हैं मध्य प्रदेश में, ठीक है। कहाँ पर हैं? मध्य प्रदेश में। यहाँ से नर्मदा नदी निकलती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। भारत के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इनकी नियुक्ति करता है ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रपति, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रुथ पुस्तक के लेखक कौन थे? ये क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रुथ पुस्तक के लेखक कौन थे? तो इन इसके लेखक हैं option number B, Mahatma Gandhi. कौन है इसके लेखक? महात्मा गांधी। अगला क्वेश्चन है, भारत में लोकसभा के चुनाव कितने वर्षों बाद कराए जाते हैं? ये क्वेश्चन का आंसर आपको पता होगा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पाँच वर्ष बाद। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसे अक्सर ब्लैक पर्ल कहकर भी संबोधित किया जाता है? इनमें से किसको जो है ब्लैक पर्ल के नाम से जाना जाता है? जल्दी से अपना आंसर दीजिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पेले को जो है ब्लैक पर्ल के नाम से जाना जाता है। ये ब्राज़ील के एक प्रसिद्ध फुटबॉल प्लेयर थे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संसद के ऊपरी सदन को क्या कहा जाता है? भारतीय संसद का जो ऊपरी सदन है उसको क्या कहते हैं? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। ऊपरी सदन को कहते हैं राज्यसभा और निम्न सदन को कहते हैं आपका लोकसभा, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है, दोनों को याद रखना है, ठीक है। निम्न सदन आपका हो गया लोकसभा और ऊपरी सदन आपका हो गया है राज्यसभा। अगला क्वेश्चन है, ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन है या ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर फोर, राजा राम मोहन राय ने जो है ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ पर स्थित है? जल्दी से अपना आंसर दीजिए। गेटवे ऑफ इंडिया है आपका ऑप्शन नंबर बी, मुंबई में।
तीसरे सेट का पहला क्वेश्चन है, भारत में सेना का सर्वोच्च सेनापति होता है। भारत में सेना का सर्वोच्च पति कौन होता है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रपति। राष्ट्रपति तीनों सेनाओं का सेना प्रमुख होता है। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीयकृत बैंक है। जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीयकृत बैंक कौन सा है? इसका राइट आंसर आपका होगा option number A, SBI, Bharatiya state bank. अगला क्वेश्चन है, अशोक चक्र का रंग कैसा होता है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। अशोक चक्र का रंग होता है, इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर फोर, नीला। अगला क्वेश्चन है, ओलंपिक के निशान में छल्ले होते हैं। ओलंपिक के निशान में छल्ले होते हैं, कितने छल्ले होते हैं? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। ऐसे छल्ले आपने देखे होंगे, ऐसे छल्ले आपने देखे होंगे, ठीक है, ओलंपिक के निशान में। तो आपको बताना है कि ऐसे कितने छल्ले उसमें होते हैं। तो ये होते हैं आपके ऑप्शन नंबर ए, पांच छल्ले होते हैं, ठीक है। कितने होते हैं? पांच छल्ले। और ये पांच छल्ले अलग-अलग रंग के होते हैं, यानी पांच रंग के पांच छल्ले होते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा राज्य अशोक के साम्राज्य में नहीं था? इनमें से कौन सा राज्य है जो अशोक के साम्राज्य में नहीं था? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर होगा option number C, Mewar Ashok के साम्राज्य में नहीं था। भारत में सर्वप्रथम रेल कहां से कहां तक चलाई गई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम रेल कहां से कहां तक चलाई गई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, ठीक है। जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, मुंबई से थाने तक जो है 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में पहली बार रेल को चलाया गया था। अगला क्वेश्चन है, चेतक घोड़ा किसका था? चेतक घोड़ा किसका था? इसका राइट आंसर आपका होगा option number A, Maharana Pratap Singh का था, ठीक है। किसका था? महाराणा प्रताप सिंह। कुतुब मीनार का निर्माण किसने करवाया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जाता है। कुतुब मीनार का निर्माण किसने करवाया था? ये करवाया था आपका ऑप्शन नंबर सी, कुतुबुद्दीन ऐबक ने। अगला क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म के संस्थापक हैं। इनमें से बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन हैं? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा option number B, Gautam Buddha.
कश्मीर घाटी का मुख्य शहर है, जल्दी से अपना आंसर बताइए। तो कश्मीर घाटी का जो मुख्य शहर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी श्रीनगर। अगला क्वेश्चन है, भारत का वर्तमान में रक्षा मंत्री कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और करंट का क्वेश्चन है, ठीक है, करंट अफेयर का क्वेश्चन है। तो जल्दी से अपना आंसर बताइए, भारत का वर्तमान रक्षा मंत्री कौन है? इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। जो वर्तमान में भारत के रक्षा मंत्री हैं वो हैं आपके राजनाथ सिंह। कौन है? राजनाथ सिंह, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, मेघदूत के रचयिता कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। मेघदूत के रचयिता कौन थे? इसके रचयिता थे आपके ऑप्शन नंबर बी कालिदास। मेघदूत किसने लिखा है? कालिदास ने, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पी गोपीचंद किस खेल से संबंधित हैं? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर बैडमिंटन से, ठीक है। पी गोपीचंद किससे संबंधित हैं? बैडमिंटन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरुदेव के नाम से प्रसिद्ध हैं, गुरुदेव के नाम से कौन प्रसिद्ध हैं? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर सी रविंद्रनाथ टैगोर को जो है गुरुदेव के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, इंडिया गेट कहाँ स्थित है? काफ़ी इजी क्वेश्चन है, जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इंडिया गेट कहाँ पर स्थित है? ये आपका स्थित है ऑप्शन नंबर फोर दिल्ली में। अगले सेट का पहला क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार जीतने वाला पहला भारतीय कौन था? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। नोबेल पुरस्कार जीतने वाला पहला भारतीय कौन था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये थे आपके option number A Rabindranath Tagore. इनको 1913 में, 1913 में साहित्य के क्षेत्र में, किसके क्षेत्र में? साहित्य के क्षेत्र में इनकी रचना गीतांजलि के लिए, इनकी रचना गीतांजलि के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, 2022 एशियाई खेल कहाँ आयोजित होंगे? जो 2022 में जो एशियाई खेल होंगे वो कहाँ पर आयोजित होंगे? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। करंट का क्वेश्चन है और इसके आने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर फोर होंगझोउ, चीन में, ठीक है। 2022 में जो एशियाई खेल होंगे वो कहाँ पर होंगे? होंगझोउ, चीन में। अगला क्वेश्चन है, भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? ये सभी को पता होगा कौन थे, option number A doctor Rajendra Prasad. अगला क्वेश्चन है, भारत सन में स्वतंत्र हुआ था, भारत कब आज़ाद हुआ था? तो आपको बताना है भारत को आज़ादी कब मिली थी। कब मिली थी? 1947 में, ठीक है, 15 अगस्त 1947 को। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी की हत्या को हुई थी? महात्मा गांधी की हत्या कब हुई? ठीक है, तो इसका आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 30 जनवरी 1948 को। सबसे आखिरी में किस भारतीय राज्य को रेलवे नेटवर्क से जोड़ा जा रहा है? तो सबसे लास्ट में किसको जोड़ा जा रहा है? यह है आपका ऑप्शन नंबर ए सिक्किम को। सिक्किम को जो है सबसे लास्ट में रेलवे नेटवर्क से जोड़ा जा रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मदुरई कौन से राज्य में है? मदुरई कौन से राज्य में है? यहाँ पे ऐसे होगा, मदुरई, मदुरई कौन से राज्य में स्थित है? तो जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4 तमिलनाडु में। जवाहरलाल नेहरू एथलेटिक्स स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। जवाहरलाल नेहरू एथलेटिक्स स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, राजघाट कहाँ है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। राजघाट भी कहाँ पर है? दिल्ली में, ऑप्शन नंबर बी। भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है, जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? यह है आपका option number C Bharat Ratna. अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस राज्य में सबसे कम जनसंख्या है? इनमें से ऐसा कौन सा राज्य है जिसकी जनसंख्या सबसे कम है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा, सिक्किम राज्य की जनसंख्या सबसे कम है। अगला क्वेश्चन है, ममता बनर्जी किस राजनीतिक पार्टी से संबंधित हैं? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। तो ममता बनर्जी संबंधित हैं option number B Trinamool Congress से। अगला क्वेश्चन है, पहला ओलंपिक खेल में हुआ था। जो पहली बार जब ओलंपिक खेल हुआ था तो ये कहाँ पर हुआ था? ये हुआ था ऑप्शन नंबर सी एथेंस। ये यूनान की क्या है राजधानी, और यहाँ पर पहली बार ओलंपिक खेल का आयोजन हुआ था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सचिन तेंदुलकर किस खेल से संबंधित हैं? इसका आंसर सभी को पता होगा, जल्दी से अपना आंसर कमेंट में दीजिए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी क्रिकेट से। सचिन तेंदुलकर किससे संबंधित हैं? क्रिकेट से।
अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? इनका कार्यकाल होता है ऑप्शन नंबर डी छः साल का, ठीक है, छः वर्ष का, ठीक है। दूसरा, इसके जो एक तिहाई सदस्य होते हैं राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो साल में, ठीक है, हर दो साल में सेवानिवृत्त होते हैं यानी रिटायर होते हैं, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है।
पांचवें सेट का पहला क्वेश्चन है, शक्कर का कटोरा किस राज्य को कहा जाता है? शक्कर का कटोरा किस राज्य को कहा जाता है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, उत्तर प्रदेश को शक्कर का कटोरा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? यह है आपका ऑप्शन नंबर बी शनि। अगला क्वेश्चन है, फीफा 2018 की विजेता टीम किस देश से है? फीफा 2018 की जो विजेता टीम है वो किस देश से संबंधित है? ये टीम है आपकी ऑप्शन नंबर ए फ्रांस देश से संबंधित। अगला क्वेश्चन है, प्रथम एशियाई खेल उन्नीस सौ इक्यावन में कहाँ हुआ था? जो पहली बार एशियाई खेल खेला गया था उन्नीस सौ इक्यावन में, ये कहाँ पर आयोजित हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर बी नई दिल्ली में, ठीक है, कहाँ पर हुआ था? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, बंगाल विभाजन किसने किया था? बंगाल विभाजन किसने किया? इसका राइट आंसर आपका है option number A Lord Curzon ने। और बंगाल विभाजन कब हुआ था? ये हुआ था आपका उन्नीस सौ पाँच में, ठीक है, तो ये दोनों पॉइंट आपको याद रखने हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक राज्य कौन सा है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। भारत में सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक राज्य कौन सा है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी कर्नाटक। भारत का सबसे बड़ा सड़क पुल है जो एक नदी पर है। भारत का सबसे बड़ा सड़क पुल कौन सा है? इसका राइट आंसर आपका है option number D Bhupen Hazarika पुल। इसको आपको याद रखना है। भारत का सबसे बड़ा सड़क पुल कौन सा है? भूपेन हजारिका पुल। और ये किस नदी को पार करता है? ये पार करता है लोहित नदी को। किसको? लोहित
नदी को, ठीक है। दूसरा पॉइंट आपको यहाँ से याद रखना है, यह पुल जो है अरुणाचल प्रदेश के ढोला कस्बे से असम के तिनसुकिया जिले के सदिया कस्बे को जोड़ता है, ठीक है। ये अरुणाचल प्रदेश से असम को जोड़ता है, ठीक है। और कौन सी नदी पर बना है? लोहित नदी पर। किस नदी पर? लोहित नदी पर। अगला क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना अकेडमी किस राज्य में है? भारतीय नौसेना अकेडमी किस राज्य में स्थित है? तो ये आपकी स्थित है ऑप्शन नंबर ए केरल में। अगला क्वेश्चन है, पांच सितारों वाला राष्ट्रीय ध्वज किस देश का है? ऐसा कौन सा झंडा है जिस पर पांच सितारे लगे हुए हैं? तो ये झंडा है आपका ऑप्शन नंबर बी चीन का। अगला क्वेश्चन है, वर्ष का सबसे छोटा दिन होता है। वर्ष का सबसे छोटा दिन कौन सा होता है? तो ये होता है आपका ऑप्शन नंबर डी 22 सितंबर को। और सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है? 21 जून को, ठीक है। सबसे बड़ा 21 जून को और सबसे छोटा 22 दिसंबर को। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक लीप वर्ष है, अधिवर्ष है, ठीक है। लीप वर्ष का मतलब क्या है? जो तीन, जिसमें जो है तीन सौ छियासठ दिन आते हैं, ठीक है। जिसमें फरवरी कितने की होती है? उनतीस की होती है, उसे कहते हैं हम लीप वर्ष। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा क्या है, लीप वर्ष है, और ये प्रत्येक चार साल में आता है। तो जो, जो भी, जो वर्ष जो है चार से डिवाइड होगा वही क्या होगा, लीप वर्ष होगा, ठीक है। ये चार से डिवाइड नहीं होगा, ये भी चार से डिवाइड नहीं होगा और ये वाला हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। आयकर कौन लगाता है? तो आयकर आपका लगाता है ऑप्शन नंबर सी केंद्र सरकार। अगला क्वेश्चन है, मदर टेरेसा को नोबेल पुरस्कार कब मिला था? तो इनको मिला था ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ उन्नासी को, ठीक है, शांति के क्षेत्र में। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा में अधिकतम सीटों की संख्या कितनी होती है? मैक्सिमम सीटों की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन नंबर ए 250। राज्यसभा में अधिकतम सीटों की संख्या कितनी है? 250। अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन था? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। ये थे आपके option number D Vyomesh Chandra Banerjee. छठवें सेट का पहला क्वेश्चन है, मैकबेथ किताब किसने रची है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। मैकबेथ बुक किसने लिखी है? इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर सी शेक्सपियर ने, ठीक है। मैकबेथ जो पुस्तक है वो किसने लिखी है? शेक्सपियर ने। अगला क्वेश्चन है,
वोट देने के लिए न्यूनतम उम्र क्या होती है? ये क्वेश्चन सभी को पता होगा, जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए 18 वर्ष। वोट देने के लिए जो न्यूनतम आयु है वो कितनी होती है? 18 वर्ष। अगला क्वेश्चन है, कामाख्या मंदिर कहाँ स्थित है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कामाख्या मंदिर कहाँ स्थित है? ये स्थित है आपका ऑप्शन नंबर ए आसाम में, आसाम के गुवाहाटी में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, आरटीआई का क्या अर्थ है या आरटीआई की फुल फॉर्म क्या है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। आरटीआई की फुल फॉर्म होती है राइट टू इंफॉर्मेशन, ठीक है, राइट टू इंफॉर्मेशन। तो इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर सी, सूचना का अधिकार। अगला क्वेश्चन है, उरी कौन से राज्य में स्थित है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। उरी कौन से राज्य में स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जम्मू व कश्मीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जय हिंद का नारा किसने दिया? जय हिंद का नारा किसने दिया? इसका राइट आंसर है option number A, Subhash Chandra Bose ने। अगला क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ हुआ था? जल्दी से अपना आंसर कमेंट की। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अमृतसर में। जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ पे हुआ था? अमृतसर में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, यूएनओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। यूएनओ का मतलब है संयुक्त राष्ट्र संघ, ठीक है, या United Nations Organisation, United United Nations Organisation, ठीक है। तो इसका मुख्यालय आपको बताना है कहाँ पर स्थित है। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी बताया है। इसका राइट आंसर है option number C, New York, America में, ठीक है। अब आपको कमेंट में बताना है कि इसकी स्थापना कब हुई थी, ठीक है। तो जल्दी से अपना आंसर कमेंट में कीजिए। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता का मुख्य व्यवसाय क्या था? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। सिंधु घाटी सभ्यता का मुख्य व्यवसाय क्या था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कृषि। अगला क्वेश्चन है, श्रीनगर को लेह से जोड़ने वाला दर्रा कौन सा है? दर्रे का मतलब होता है रास्ता, तो श्रीनगर को लेह से जोड़ने वाला दर्रा कौन सा है? जो पहाड़ों पर जो रास्ता होता है उसे कहते हैं दर्रा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जोजिला दर्रा। अगला क्वेश्चन है, डार्क किस महाद्वीप से संबंधित है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अफ्रीका से। अगला क्वेश्चन है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? ये स्थित है आपकी ऑप्शन नंबर ए, ओडिशा में। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़िए और इसका आंसर दीजिए। टिहरी बांध किस नदी के किनारे पर स्थित है? टिहरी बांध स्थित है आपका ऑप्शन नंबर सी, भागीरथी नदी के किनारे पर। वर्तमान लोकसभा अध्यक्ष कौन है? जल्दी से बताइए, वर्तमान जो लोकसभा के जो अध्यक्ष हैं, लोकसभा स्पीकर जो हैं वो कौन है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। तो आप मुझे बताइए कौन है? ये है आपके ओम बिरला, ओम बिरला, ठीक है। कौन है वर्तमान लोकसभा अध्यक्ष? कौन है? ओम बिरला। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम खिलाड़ी जिसने टेस्ट मैच में तेरह शतक लगाया है? तो जल्दी से अपना आंसर बताइए, ठीक है। ऐसा पहला कौन सा खिलाड़ी है जिसने तेरह शतक लगाया था, यानी 300 रन बनाए थे एक ही मैच में? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, वीरेंद्र सहवाग। सातवें सेट का पहला क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध कब खत्म हुआ? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़ना, आपसे पूछा गया है कि द्वितीय विश्व युद्ध कब खत्म हुआ। इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर सी, 1945 में, ठीक है। अब आप मुझे बताइए, जो द्वितीय विश्व युद्ध था ये कब से कब तक चला था? ये जो दूसरा विश्व युद्ध था ये उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर 1945 तक ये चला था, ठीक है। इसके साथ साथ आपको याद रखना है जो प्रथम विश्व युद्ध था वो 1914 से 1918 तक चला था, ठीक है, 1914 से 1918 तक। चलिए अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पानीपत की दूसरी लड़ाई किन किन के बीच हुई? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। पानीपत की जो दूसरी लड़ाई थी वो किस किस के बीच हुई? इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए, अकबर व हेमू। अब आप मुझे बताइए, पानीपत की जो पहली लड़ाई थी वो किसके बीच हुई थी? वो आपकी हुई थी बाबर और इब्राहिम लोदी। तीसरी जो लड़ाई थी वो हुई थी आपकी अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच। इसके साथ साथ आपको इनका सन भी याद रखना है। जो पानीपत की जो दूसरी लड़ाई थी वो हुई थी आपकी पानीपत की दूसरी लड़ाई ये हुई थी आपकी 1556 में। पानीपत की पहली लड़ाई ये आपकी हुई थी 1526 में और पानीपत की जो तीसरी लड़ाई थी ये आपकी हुई थी 1761 में, ठीक है। ये भी आपको साथ साथ में याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस खिलाड़ी को भारत रत्न मिला है? काफ़ी आसान क्वेश्चन है, किस खिलाड़ी को भारत रत्न मिला है? इसका राइट आंसर है option number B Sachin Tendulkar को। अगला क्वेश्चन है, मणिपुर की राजधानी कहाँ है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। मणिपुर की राजधानी कहाँ है? इसका राइट आंसर है option number D Imphal. Next है, 1920 के खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता कौन थे? 1920 में जो खिलाफत आंदोलन आपका हुआ था उसके प्रमुख जो नेता थे वो कौन थे? इसका राइट आंसर आपका होगा option number A Shaukat Ali व मोहम्मद अली। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति भारत का प्रथम नागरिक होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, जापान की राजधानी कहाँ है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। जापान की राजधानी कहाँ है? इसका राइट आंसर है option number D Tokyo. Next question है, दक्षिण अफ्रीका का प्रथम अश्वेत राष्ट्रपति कौन था? जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। दक्षिण अफ्रीका का प्रथम अश्वेत राष्ट्रपति कौन था? इसका राइट आंसर आपका होगा option number B Nelson Mandela, ठीक है। इनको जो है दक्षिण अफ्रीका का गांधी भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सही है? इनमें से कौन सा सही है? जल्दी से आप इसका आंसर बताइए। इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर सी राउरकेला जो है वो कहाँ पर है? ये आपका है उड़ीसा में। जबकि जो बोकारो है ये आपका कहाँ पर है? झारखंड में, झारखंड में। और जो दुर्गापुर आपका है ये पश्चिम बंगाल में है, ठीक है, पश्चिम बंगाल में। तो इसका राइट आंसर आपका होगा option number C Rourkela Orissa. अगला प्रश्न है, पटना किस नदी के तट पर बसा है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। पटना किस नदी के तट पर बसा है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी गंगा की। अगला क्वेश्चन है, सिख धर्म की धार्मिक पुस्तक का नाम क्या है? जल्दी से अपना आंसर दीजिए, सिख धर्म की धार्मिक पुस्तक का नाम क्या है? इसका राइट आंसर है option number A Guru Granth Sahib. चलिए अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वंदे मातरम किसने लिखा?
वंदे मातरम की रचना किसने की है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है आपका, जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर आपका होगा option number C Bankim Chandra Chatterjee. चलिए अगला क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी जब भारत में आई उस समय मुगल शासक कौन था? जब भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन हुआ था उस समय मुगल शासक कौन था? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी जहांगीर। जब ईस्ट इंडिया कंपनी भारत आई थी तो उस समय मुगल शासक कौन थे? जहांगीर। अगला क्वेश्चन है, एक बिलियन में कितने करोड़ होते हैं? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। एक बिलियन में ऑप्शन नंबर बी सौ करोड़ होते हैं। आठवें सेट का पहला क्वेश्चन है, मेघालय की राजधानी कहाँ है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। मेघालय की राजधानी क्या है? इसका राइट आंसर आपका होगा option number A Shillong. Meghalaya की राजधानी कहाँ पर है? शिलोंग में। अगला क्वेश्चन है, अंडमान निकोबार की राजधानी कहाँ है? अंडमान निकोबार की राजधानी कहाँ है? इसका राइट आंसर है option number A Port Blair. अगला क्वेश्चन है, भारत का सर्वाधिक आबादी वाला राज्य कौन सा है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। भारत का सर्वाधिक आबादी वाला राज्य कौन सा है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, द्रोणाचार्य पुरस्कार किसे दिया जाता है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। द्रोणाचार्य पुरस्कार किसे दिया जाता है? इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर बी खेल के कोच को। अगला क्वेश्चन है, कौन सा कौन सा सागर ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड को अलग करता है? जल्दी से अपना आंसर बताइए, कौन सा सागर ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड को अलग करता है? इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर बी तस्मान सागर। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी की त्रिज्या लगभग होती है, जो पृथ्वी की रेडियस है वो लगभग कितनी होती है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। तो पृथ्वी की जो त्रिज्या है वो होती है आपकी ऑप्शन नंबर सी 6371 किलोमीटर। अगला क्वेश्चन है, फीफा वर्ल्ड कप 2022 में कहाँ आयोजित होगा? जो 2022 में जो फीफा वर्ल्ड कप होगा वो कहाँ पर आयोजित होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए कतर में। चलिए अगला क्वेश्चन है, विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2019 में स्वर्ण पदक किसने जीता?
जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2019 में स्वर्ण पदक किसने जीता? इसमें स्वर्ण पदक जीता था ऑप्शन नंबर बी सानिया मिर्जा ने। अगला क्वेश्चन है और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, देशबंधु के नाम से विख्यात हैं। देशबंधु के नाम से कौन विख्यात हैं? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Chittaranjan Das. अगला क्वेश्चन है, प्रथम नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले भारतीय थे। ये क्वेश्चन शायद रिपीट हुआ है, तो जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। पहले भारतीय व्यक्ति कौन थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था? ये थे आपके option number A Rabindranath Tagore. चलिए अगला क्वेश्चन है, मैकमोहन रेखा किन देशों के बीच पड़ती है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। मैकमोहन रेखा किन देशों के बीच पड़ती है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी चीन और भारत के बीच। अगला क्वेश्चन है, गोल गुंबज कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गोल गुंबज कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी कर्नाटक में। गोल गुंबज कहाँ पर स्थित है? कर्नाटक में। अगला क्वेश्चन है, वह क्रांतिकारी जो बाद में दार्शनिक बना कौन था? उस क्रांतिकारी का नाम बताइए जो बाद में दार्शनिक बन गया था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका होगा option number A Aurobindo Ghosh. ये पहले क्रांतिकारी थे और बाद में एक दार्शनिक बन गए थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, रॉजर फेडरर किस खेल से संबंधित हैं? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। रॉजर फेडरर किस खेल से संबंधित हैं? ये संबंधित है आपके ऑप्शन नंबर ए टेनिस से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीतल के बर्तनों के लिए प्रसिद्ध शहर कौन सा है? ऐसा कौन सा शहर है जो पीतल के बर्तनों के लिए प्रसिद्ध है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मुरादाबाद। अगले सेट का पहला क्वेश्चन है, नई राजनीतिक पार्टियों को मान्यता कौन देता है? चलिए जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। नई राजनीतिक पार्टियों को मान्यता कौन देता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी चुनाव आयुक्त। ठीक है, इससे संबंधित एक क्वेश्चन आपको और याद रखना है। आप मुझे बताइए हमारा वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? यह है आपके सुशील चंद्रा, सुशील चंद्रा। और ये चौबीसवें कौन से नंबर के हैं? चौबीसवें नंबर के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। इससे पहले आपके थे सुनील अरोड़ा। कौन थे? सुनील अरोरा। चलिए अगला क्वेश्चन है, मंगोल का प्रथम शासक कौन था? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। मंगोल का प्रथम शासक, मंगोल का प्रथम शासक था option number C Genghis Khan.
अगला क्वेश्चन है, नेपोलियन बोनापार्ट कहाँ का था? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। नेपोलियन बोनापार्ट कहाँ का था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, फ्रांस का। इसरो का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसरो का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इसरो की आपको फुल फॉर्म भी याद रखनी है। इसरो की फुल फॉर्म है Indian Indian space research research centre, Indian space research centre. ठीक है, तो इसकी फुल फॉर्म भी आपको याद रखनी है और बताइए कि इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है। इसका मुख्यालय है ऑप्शन नंबर डी, बेंगलुरु में। नौका दौड़ का आयोजन किस त्योहार पर होता है? जल्दी से बताइए, नौका दौड़ का आयोजन किस त्योहार पर किया जाता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ओणम त्योहार पर। ठीक है, और ये त्योहार कहाँ पर मनाया जाता है? ये मनाया जाता है आपका केरल में। ठीक है, ओणम कहाँ पे मनाया जाता है? केरल में। चलिए अगला क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध कब खत्म हुआ? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, प्रथम विश्व युद्ध कब खत्म हुआ? ठीक है, यहाँ पे शुरू नहीं पूछा है, क्या पूछा है? कब खत्म हुआ। तो इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर डी, 1918 में। ठीक है, प्रथम विश्व युद्ध जो है, प्रथम विश्व युद्ध 1914 से लेके 1918 तक चला था। ठीक है, जो द्वितीय विश्व युद्ध था वो उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर 1945 तक चला था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज़ाद हिंद फौज को किसने प्रसिद्धि दिलवाई थी? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। आज़ाद हिंद फौज को किसने प्रसिद्धि दिलवाई थी? इसका राइट आंसर होगा option number B, Subhash Chandra Bose ने। ग्रैंड ट्रंक रोड किसने बनवाई? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ग्रैंड ट्रंक रोड किसने बनवाई? इसका राइट आंसर है option number B, Sher Shah Suri ने। चलिए अगला क्वेश्चन है, वन्य जीव संरक्षण का उद्देश्य क्या है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। वन्य जीव संरक्षण का उद्देश्य क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जानवरों की सुरक्षा। चलिए अगला क्वेश्चन है, जगह को भारत के कोयले की राजधानी कहा जाता है। किस जगह को, किस जगह को भारत के कोयले की राजधानी कहा जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, धनबाद, जो कि कहाँ पर है? झारखंड में। इसको भारत के कोयले की राजधानी कहते हैं। ठीक है, सुश्री विश्व की प्रथम महिला राष्ट्रपति थी। आपको बताना है विश्व की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका है option number four Maria Isabel Argentina. ये अर्जेंटीना की थी और ये विश्व की पहली महिला राष्ट्रपति थी, ठीक है। इसके साथ साथ एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है, श्री माबो भंडार नायके कौन थी, ठीक है। तो ये थी आपकी विश्व की पहली प्रधानमंत्री, ठीक है। यहाँ पे आपसे पूछा है राष्ट्रपति और ये कौन थी? प्रधानमंत्री, विश्व की पहली प्रधानमंत्री। और ये किस देश की प्रधानमंत्री थी? ये थी श्रीलंका की, ठीक है। कहाँ की थी? श्रीलंका की। चलिए अगला क्वेश्चन है, आगरा नदी, आगरा नदी के किनारे स्थित है। आगरा शहर किस नदी के किनारे स्थित है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यमुना नदी के। रानी लक्ष्मीबाई की शासक थी। रानी लक्ष्मीबाई कहाँ की शासिका थी? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, झांसी की। कहाँ की थी? झांसी की। भारत में मुगल शासन किसने शुरू किया? भारत में मुगल शासन किसने शुरू किया? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बाबर ने। किसने किया था? बाबर ने। अगला क्वेश्चन है, सोने का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला विश्व में देश है। विश्व में सर्वाधिक सोने का उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चीन। दसवें सेट का पहला क्वेश्चन है, दांडी मार्च किसने किया था? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। दांडी मार्च किसने किया था? इसका राइट आंसर है option number C, Mahatma Gandhi ने। इसके साथ साथ आपको ये भी याद रखना है, दांडी मार्च की शुरुआत बारह मार्च, बारह मार्च 1930 को अहमदाबाद स्थित साबरमती आश्रम से हुई थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्र चिन्ह में कितने सिंह हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चार। राष्ट्र चिन्ह में कितने सिंह हैं? चार। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? स्वतंत्र भारत के, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? इसका राइट आंसर है option number C, Lord Mountbatten. इसके साथ साथ आपको ये भी याद रखना है, स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? तो ये थे आपके सी राजगोपालाचारी। ये स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर थे। कौन, कैसे गवर्नर थे? भारतीय, ठीक है, प्रथम भारतीय गवर्नर थे। अगला क्वेश्चन है,
भारत का अंतिम मुगल बादशाह था। भारत का अंतिम मुगल बादशाह कौन था? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Bahadur Shah Zafar. दक्षिणी ध्रुव के आसपास के इलाकों को क्या कहते हैं? दक्षिणी ध्रुव के जो आसपास जो इलाके हैं उनको क्या कहा जाता है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। उनको कहते हैं अंटार्कटिका, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, क्रिकेट के दोनों विकेटों के बीच की दूरी क्या होती है? ये सभी को पता होगा, क्रिकेट के दोनों विकेटों के बीच की दूरी क्या होती है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 22 गज। अगला क्वेश्चन है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? इसकी स्थापना की थी option number B, Madan Mohan Malviya ने। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस भाग में चाय और कॉफ़ी की पैदावार साथ-साथ होती है? भारत के किस भाग में चाय और कॉफ़ी की पैदावार साथ-साथ होती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, दक्षिण पूर्व में। ठीक है, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उत्तराखंड में। इसके साथ साथ आपको ये भी याद रखना है, ये भारत का पहला राष्ट्रीय राष्ट्रीय उद्यान था। ठीक है, पहला राष्ट्रीय उद्यान था। इसकी स्थापना 1936 में की गई थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बागीचों का शहर किसे कहा जाता है? ठीक है, क्वेश्चन है आपका, बगीचों का शहर किसे कहा जाता है? ये क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। वैसे बागीचों का शहर कहते हैं कपूरथला को। किसे कहते हैं? कपूरथला को। किसे कहते हैं? कपूरथला। पंजाब को क्या कहते हैं? बागीचों का शहर। और बेंगलुरु को कहते हैं भारत का बागीचा, भारत का बगीचा या उद्यान, बगीचा या उद्यान। ठीक है, तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूजन कंफ्यूजिंग है, इसको आप एक बार देख लेना। ठीक है, बगीचों का शहर किसे कहते हैं? कपूरथला पंजाब को। और भारत का बगीचा किसे कहते हैं? बेंगलुरु को। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस शहर को अरब सागर की रानी कहा जाता है? अरब सागर की रानी किस शहर को कहते हैं? इसका राइट आंसर है option number option number A, Cochin को। भगवान महावीर का जन्म स्थान है। भगवान महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, वैशाली में। अगला क्वेश्चन है, स्कूप शब्द किससे संबंधित है? स्कूप शब्द किस खेल से संबंधित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, हॉकी से।
अगला क्वेश्चन है, महाभारत का युद्ध कितने दिन चला था? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। महाभारत का युद्ध कितने दिन चला था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 18 दिन। अगला क्वेश्चन है, भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, पहले 7 थे और अब कितने हैं? 8।
अगले सेट का पहला क्वेश्चन है, कल्हण की रचना निम्न में से है। जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इनमें से कल्हण की रचना कौन सी है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी राजतरंगिणी। अगला क्वेश्चन है, जहां मधुमक्खियों को पाला और रखा जाता है उसे कहते हैं। जहां पर मधुमक्खियों को रखा और पाला जाता है उसे क्या कहते हैं? जल्दी से अपना आंसर दीजिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी एपियरी। ठीक है, इसको क्या कहते हैं? Apiary, A P I A R Y, apiary, a place where bees are kept. ठीक है, जहां पर मधुमक्खियों को रखा जाता है। अगला क्वेश्चन है, आर्य समाज के संस्थापक कौन हैं? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आर्य समाज के संस्थापक कौन हैं? इसका राइट आंसर है option number A Dayanand Saraswati. अगला क्वेश्चन है, गोवा की राजधानी कहाँ है? ये सभी को पता होगा गोवा की राजधानी कहाँ है। जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी पणजी में। कहाँ पर है? पणजी में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पर्वत नर्मदा और ताप्ती नदी के बीच स्थित है? इनमें से कौन सा पर्वत है जो नर्मदा और ताप्ती नदी के बीच में है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। ये पर्वत है आपका ऑप्शन नंबर सी सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला। अगला क्वेश्चन है, माउंट आबू स्थित है। माउंट आबू कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी अरावली पर्वत श्रेणी में। माउंट आबू कहाँ पर है? अरावली पर्वत श्रेणी में। और ये अरावली पर्वत श्रृंखला कहाँ पर है? यह है आपका राजस्थान में। कहाँ पर है? राजस्थान में। चलिए अगला क्वेश्चन है, लाला लाजपत राय को किस नाम से जाना जाता है? लाला लाजपत राय को किस नाम से जाना जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए पंजाब केसरी के नाम से। हीराकुंड बांध किस नदी पर है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हीराकुंड बांध किस नदी पर स्थित है? कई एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी महानदी पर। हीराकुंड बांध कौन सी नदी पर है? महानदी पर। और ये बांध किस राज्य में है? ये ये है आपका उड़ीसा राज्य में। कहाँ पर है? उड़ीसा राज्य में। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत के उपराष्ट्रपति चुने जाते हैं।
भारत के उपराष्ट्रपति को कौन चुनता है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों, राज्यसभा सदस्यों द्वारा और लोकसभा सदस्यों द्वारा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सियाचिन ग्लेशियर कहाँ स्थित है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। सियाचिन ग्लेशियर आपका स्थित है option number A Jammu Kashmir में। अगला क्वेश्चन है, लोहड़ी नृत्य कहाँ से संबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लोहड़ी नृत्य कहाँ से संबंधित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी पंजाब से। लोहड़ी नृत्य का संबंध पंजाब से है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, अमजद अली खान संबंधित हैं। जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। अमजद अली खान संबंधित हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक सरोद से। अगला क्वेश्चन है, भारत का द्वितीय प्रधानमंत्री कौन है? भारत का दूसरा प्रधानमंत्री कौन था? इसका राइट आंसर है option number D Lal Bahadur Shastri. और पहले प्रधानमंत्री आपके थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। और ये आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद पहले आपके क्या थे? राष्ट्रपति। चलिए अगला क्वेश्चन है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसने लिखी है? डिस्कवरी ऑफ इंडिया नामक पुस्तक किसने लिखी है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जवाहरलाल नेहरू ने। अगला सेट आपका है बारह और इसका पहला क्वेश्चन है, ताजमहल किसने बनवाया? जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। ताजमहल किसने बनवाया? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी शाहजहां ने। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राज्य संयुक्त राष्ट्र का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये क्वेश्चन शायद दो तीन बार आ चुका है, जल्दी से बताइए संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी न्यूयॉर्क। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में। अब आपको कमेंट में बताना है कि इसकी स्थापना कब हुई थी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, गिरिजा देवी निम्न में से किस क्षेत्र से संबंधित हैं? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। गिरिजा देवी किस क्षेत्र से संबंधित हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ये थी संगीतकार। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, बांग्लादेश की आज़ादी के लिए उन्नीस सौ इकहत्तर का मुक्ति संघर्ष के मध्य लड़ा गया था? 1971 में जो मुक्ति संघर्ष था वो किसके बीच हुआ था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, भारत और पाकिस्तान के बीच। किसकी आज़ादी के लिए? बांग्लादेश की आज़ादी के लिए। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान भारत के किस शहर में है? केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान भारत के किस शहर में है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, लखनऊ में। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? लखनऊ में। अंतरिक्ष में पहला जीव एक कुतिया थी, उसका नाम क्या था? अंतरिक्ष में जाने वाला जो पहला जीव था वो ये कुत्ता था, उसका नाम क्या था? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लाइका। अगला क्वेश्चन आपका है, जवाहर रोजगार योजना कब शुरू की गई? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। जवाहर रोजगार योजना कब शुरू की गई थी? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ उनानबे या एक अप्रैल उन्नीस सौ उनानबे को। एक अप्रैल उन्नीस सौ उनानबे को, ठीक है। पानीपत का प्रथम युद्ध कब लड़ा गया था? ये क्वेश्चन मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, इसका आंसर आपको याद हो गया होगा, ठीक है। पानीपत की जो पहली लड़ाई थी वो 1526 में लड़ी गई थी, ठीक है। दूसरी लड़ाई लड़ी गई थी आपकी 1556 में और तीसरी लड़ाई आपकी लड़ी गई थी 1761 ईस्वी में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, विश्व कप क्रिकेट 2023 किस देश में खेला जाएगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है करंट का। विश्व कप क्रिकेट 2023 किस देश में खेला जाएगा? 2023 में जो वर्ल्ड कप होगा वो कौन से देश में होगा? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, भारत, और ये भारत में होगा इसलिए ये और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, गीता फोगाट से संबंधित हैं। गीता फोगाट किस खेल से संबंधित हैं? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कुश्ती से। अगला क्वेश्चन है, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? इसका राइट आंसर है option number C, Lal Bahadur Shastri ने। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला राष्ट्रपति कौन था? भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर है option number B, doctor Rajendra Prasad. अगला क्वेश्चन है, सुरक्षा परिषद के पाँच स्थायी सदस्य हैं, इनमें से सुरक्षा सुरक्षा परिषद के पाँच स्थायी सदस्य कौन हैं? सिक्योरिटी काउंसिल के पाँच परमानेंट जो मेंबर हैं वो कौन से हैं? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर सी, चीन, फ्रांस, रूस, यूके और यूएसए। अगला क्वेश्चन है, विश्व मानव अधिकार दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन ये है, विश्व मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है ऑप्शन नंबर डी, 10 दिसंबर को। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी जी की हत्या कब हुई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी जी की हत्या कब हुई? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी, 30 जनवरी, ऑप्शन नंबर बी 30 जनवरी 1948 को। कब हुई थी? 30 जनवरी 1948 को। अगला सेट आपका है सेट 13 और इसका पहला क्वेश्चन है, नैनीताल किस राज्य में स्थित है? नैनीताल कौन से राज्य में स्थित है? इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए, उत्तराखंड में। अगला क्वेश्चन है, स्वर्ण मंदिर किस संप्रदाय से संबंधित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। स्वर्ण मंदिर किस संप्रदाय से संबंधित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सिख संप्रदाय से। अगला क्वेश्चन है, जोधपुर किस राज्य में स्थित है? जोधपुर कौन से राज्य में अवस्थित है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी, राजस्थान में। अगला है, कर्नाटक की राजधानी कहाँ है? जल्दी से बताइए कर्नाटक की राजधानी कहाँ है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, बेंगलुरु में। भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर है option number B, Godwin Austen. अगला क्वेश्चन है, दांडी मार्च कहाँ से शुरू हुआ? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, दांडी मार्च कहाँ से शुरू हुआ था? तो ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी बताया था, ये शुरू हुआ था आपका अहमदाबाद स्थित साबरमती आश्रम से, ठीक है। और इसकी शुरुआत कब हुई थी? 30 मार्च सॉरी 12 मार्च, इसकी जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी आपकी 12 मार्च, 12 मार्च 1930 को, 12 मार्च 1930 को, ठीक है। और कहाँ से शुरू हुई थी? अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से। तो दांडी मार्च शुरू हुआ था 12 मार्च 1930 को और कहाँ से शुरू हुआ था? अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से। अगला क्वेश्चन है, विराट कोहली का संबंध किस खेल से है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, क्रिकेट से। भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में कौन सा स्थान है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में कौन सा स्थान है? इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए, सातवां। अगला क्वेश्चन है, नंद वंश का संस्थापक कौन है या नंद वंश का संस्थापक कौन था? यहाँ पे था आएगा, ठीक है। इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए, महापद्मानंद। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की? कई एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो है ये 28 दिसंबर उन्नीस सौ, सॉरी, अट्ठारह सौ पिचासी को हुई थी, ठीक है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी, इसकी स्थापना कब हुई थी? 28 दिसंबर अट्ठारह सौ पिचासी में, ठीक है। तो आप बताइए इसकी स्थापना किसने की थी? इसकी स्थापना की थी option number A, A O Hume ने, ठीक है, ऑप्शन के हिसाब से। अगला क्वेश्चन है, भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद कहाँ स्थित है? आईसीएमआर कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, दिल्ली में। आईसीएमआर कहाँ पर स्थित है? दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, उज्जैन में कौन सा प्रसिद्ध मंदिर स्थित है? उज्जैन में कौन सा प्रसिद्ध मंदिर स्थित है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, महाकालेश्वर मंदिर।
अगला क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो की खोज आर डी बनर्जी ने किस साल में की थी? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। मोहनजोदड़ो की खोज आर डी बनर्जी ने किस साल में की थी? आर डी बनर्जी का मतलब है राखल दास बनर्जी ने। तो जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 1922 में।
अगला क्वेश्चन है, फतेहपुर सीकरी किसने बनवाया था? ये क्वेश्चन शायद रिपीट हुआ है, तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया था? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, अकबर ने।
अगला सेट है चौदह और इसका पहला क्वेश्चन है, विश्वनाथन आनंद किस खेल से जुड़े हुए हैं? विश्वनाथन आनंद का संबंध किस खेल से है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, शतरंज। अगला क्वेश्चन है, भूकंप मापने वाले यंत्र का नाम क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भूकंप मापने वाले यंत्र का नाम क्या है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। जितने भी लोगों का answer option number A seismograph है, उनका आंसर एकदम करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, ईटानगर किसकी राजधानी है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। ईटानगर किस राज्य की राजधानी है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अरुणाचल प्रदेश की। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय गीत के रचयिता कौन हैं? राष्ट्रीय गीत के रचयिता कौन हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर आपका है option number A, Bankim Chandra Chatterjee. और राष्ट्रीय गीत क्या है? वंदे मातरम। वंदे मातरम की रचना किसने की है? बंकिम चंद्र चटर्जी ने, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, लाला लाजपत राय की मृत्यु हुई थी, इनकी मृत्यु कब हुई थी या कैसे हुई थी? ठीक है, लाला लाजपत राय की मृत्यु हुई थी। इसका राइट आंसर होगा option number A, Simon commission Bharat आया तब। जब साइमन कमीशन भारत आया था उस समय जो है लाला लाजपत राय की मृत्यु हुई थी, ठीक है। इसके साथ साथ आपको ये भी याद रखना है कि साइमन कमीशन भारत कब आया। ये आया था आपका तीन फरवरी, तीन फरवरी 1928 को, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम व्यक्ति होता है, भारत का प्रथम नागरिक या प्रथम व्यक्ति होता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति। भारत का सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, इसका आंसर कमेंट में कीजिए। भारत का सबसे पुराना वेद कौन सा है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, ऋग्वेद। अगला क्वेश्चन है, सहारा मरुस्थल अफ्रीका के किस भाग में स्थित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। सहारा मरुस्थल अफ्रीका के किस भाग में है? इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए, उत्तरी अफ्रीका में। सहारा मरुस्थल कहाँ स्थित है? उत्तरी अफ्रीका में। अगला क्वेश्चन है, 10 मई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कहाँ से शुरू हुई? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। ये क्वेश्चन शायद रिपीट हुआ है। 10 मई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कब शुरू, कहाँ से शुरू हुई थी? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, मेरठ से। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन ये है, भारत का लौह पुरुष किसे कहते हैं? इसका राइट आंसर आपका है option number A, Sardar Vallabh Bhai Patel को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय एरोनॉटिकल लेबोरेटरी स्थित है। राष्ट्रीय एरोनॉटिकल लेबोरेटरी कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए, बेंगलुरु में। राज सॉरी अगला क्वेश्चन है, भारत में परमाणु परीक्षण कहाँ होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, भारत में परमाणु परीक्षण कहाँ होता है? इसका राइट आंसर आपका है option number A, Pokhran, Rajasthan में, ठीक है। और भारत में जो पहला परमाणु परीक्षण हुआ था वो आपका हुआ था अट्ठारह मई अट्ठारह मई उन्नीस सौ चौहत्तर को, ठीक है। और कहाँ पे हुआ था? पोखरण, राजस्थान में, ठीक है। तो इतनी जानकारी आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रगान गाने में कितना समय लगता है? ये क्वेश्चन सभी को पता होगा। इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर बी, बावन सेकेंड का। जेब्रा लाइन का संबंध किससे है? जेब्रा लाइन का संबंध किससे है? भूगोल से, सीमा से, सिग्नल से। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, सिग्नल से। रोड क्रॉस करने के लिए जो पैदल यात्रियों के लिए जो पट्टियां बनी होती हैं उसको कहते हैं जेब्रा लाइन, ठीक है। ऐसी पट्टियां वहां पे बनी होती है। अगला क्वेश्चन है, पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, प्रशांत और अटलांटिक महासागर को। अगला क्वेश्चन, अगला सेट आपका है पंद्रह और इसका पहला क्वेश्चन होगा, लंदन कहाँ पर स्थित है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, इंग्लैंड में। लंदन कहाँ पर स्थित है? इंग्लैंड में। अगला क्वेश्चन है, पानीपत की दूसरी लड़ाई किस किस के बीच हुई थी? ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है और मैंने आपको ये क्वेश्चन पूरी डिटेल में बताया है, ठीक है। तो अपना आंसर जल्दी से कमेंट बॉक्स में दीजिए। पानीपत की दूसरी लड़ाई किस किस के मध्य हुई थी? इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए, अकबर और हेमू के बीच। इसके साथ साथ आप मुझे बताइए, जो पानीपत की जो दूसरी लड़ाई थी वो कब हुई थी? ये आपकी हुई थी पंद्रह सौ छप्पन में। कब हुई थी? पंद्रह सौ छप्पन में। और जो पहली लड़ाई थी वो आपकी हुई थी पंद्रह सौ छब्बीस में, और जो तीसरी लड़ाई थी वो आपकी हुई थी सत्रह सौ इकसठ में। तो पानीपत की दूसरी लड़ाई अकबर और हेमू के बीच हुई थी। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ पैंसठ में किस किस के बीच युद्ध हुआ था? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। उन्नीस सौ पैंसठ में किस किस के बीच युद्ध हुआ था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, भारत और पाकिस्तान के बीच।
चलिए अगला क्वेश्चन है, एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? एक सींग एक सींग वाले गेंडे के लिए जो प्रसिद्ध राष्ट्रीय उद्यान है वो कौन सा है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। अब आप मुझे बताइए ये राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? ये आपका है असम में। क्वेश्चन यहाँ पे ऐसे बन सकता है कि काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कौन से राज्य में है, तो इसका राइट आंसर होगा असम राज्य। भारत का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? जल्दी से आंसर कमेंट कीजिए। भारत का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन है, मेजर पद किसमें होता है? मेजर पद इनमें से किस सेना में होता है? तो ये आपका होता है ऑप्शन नंबर सी, थल सेना में। अगला क्वेश्चन है, सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? जल्दी से आंसर कमेंट कीजिए। सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए, शुक्र ग्रह। शुक्र ग्रह सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह है। चलिए अगला क्वेश्चन है, थल सेना अध्यक्ष कौन है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो वर्तमान में जो हमारे थल सेना अध्यक्ष हैं वो हैं आपके मनोज मुकुंद मनोज मुकुंद नरवाने, मनोज मुकुंद नरवाने। ठीक है, तो इसको आपको याद रखना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और करंट का क्वेश्चन भी है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, कथिक कथकली कहाँ का नृत्य है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। कथकली कहाँ का नृत्य है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, कई एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये नृत्य है आपका ऑप्शन नंबर ए, केरल का। अगला है, आर के लक्ष्मण किसके किससे संबंधित हैं? आर के लक्ष्मण किससे संबंधित हैं? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कार्टूनिस्ट थे। ठीक है, आर के लक्ष्मण क्या थे? एक कार्टूनिस्ट। अगला क्वेश्चन है, अरिहंत क्या है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, पनडुब्बी। अरिहंत एक प्रकार की क्या है? पनडुब्बी है। चलिए अगला क्वेश्चन है, राज्य सरकार की विधानसभा का मुखिया कौन होता है? राज्य सरकारों में जो विधानसभा का जो मुखिया होता है वो कौन होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मुख्यमंत्री।
विवेकानंद ने किसकी स्थापना की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये रहेगा आपका, विवेकानंद ने किसकी स्थापना की थी? जल्दी से आंसर कमेंट कीजिए। जितने भी लोगों का answer option number A Ramakrishna Mission है, उनका आंसर एकदम करेक्ट होगा। स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। चलिए अगला क्वेश्चन है, बौद्ध ग्रंथ से संबंधित भाषा है। बौद्ध ग्रंथ से संबंधित भाषा कौन सी है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी पाली। बौद्ध ग्रंथ से संबंधित भाषा कौन सी है? पाली।
अगला क्वेश्चन है, मिखाई कालाश्निकोव के मशहूर खोजकर्ता हैं। जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर आपका है option number D A K forty seven की। बीबीसी का मतलब क्या है? अगला क्वेश्चन है, बीबीसी का मतलब क्या है या बीबीसी की फुल फॉर्म क्या है? इसका राइट आंसर आपका होगा option number A British Broadcasting Corporation. Tipu Sultan कहाँ का शासक था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से अपना आंसर बताइए। टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? जितने भी लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर बी मैसूर है, एकदम उनका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन आपका है, एशियाई खेलों में हॉकी को कब शामिल किया गया था? एशियाई खेलों में हॉकी को कब शामिल किया गया? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 1958 में। अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, केवलादेव राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। केवलादेव राष्ट्रीय पार्क कौन से राज्य में है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी राजस्थान में। और जो ये राष्ट्रीय पार्क है ये पक्षियों से संबंधित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सन 1913 में भारत की पहली फिल्म किसके द्वारा बनाई गई थी? तो जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है आपका, 1913 में भारत की पहली फिल्म किसके द्वारा बनाई गई थी? इसका राइट आंसर है option number A Dada Saheb Phalke द्वारा। अगला क्वेश्चन है, चार मीनार कहाँ स्थित है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चार मीनार कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए हैदराबाद में। अगला क्वेश्चन है, योजना आयोग की स्थापना कब की गई थी? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है आपका, योजना आयोग की स्थापना कब की गई थी? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी 1950 में। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय भारतीय संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? जो संविधान की प्रारूप समिति थी उसके अध्यक्ष कौन थे? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर है option number C Bhimrao Ambedkar.
वह देश जहां से भूमध्य तथा मकर रेखा गुजरती है। जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। वह देश जहां से भूमध्य और मकर रेखा गुजरती है। इसका राइट आंसर है option number B Brazil. Brazil से भूमध्य और मकर रेखा गुजरती हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? जल्दी से अपना आंसर बताइए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी 1930 में। अगला क्वेश्चन है, चीन की राजधानी कहाँ है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। चीन की राजधानी कहाँ है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C Beijing. Nathula दर्रा किस राज्य में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी सिक्किम में। नाथुला दर्रा कहाँ पर है? सिक्किम में। नेक्स्ट है, मेघदूत पुस्तक के लेखक कौन हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपका है, मेघदूत पुस्तक के लेखक कौन हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कालिदास। मेघदूत पुस्तक किसने लिखी है? कालिदास ने। महाभारत के रचयिता कौन हैं? जल्दी से आंसर कमेंट कीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। महाभारत के रचयिता कौन हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए महर्षि वेद व्यास। अगला सेट आपका है सत्रह और इसका पहला क्वेश्चन आपका है, माउंट एवरेस्ट किस देश में पड़ता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका है ये है, माउंट एवरेस्ट कौन से देश में पड़ता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी नेपाल में। माउंट एवरेस्ट कहाँ पर स्थित है? नेपाल में। नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरी का मुख्यालय कहाँ है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बेंगलुरु में। अगला क्वेश्चन है, वाटरलू का वाटरलू कहाँ स्थित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। वाटरलू का युद्ध आपने सुना होगा, वाटरलू कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बेल्जियम में। इसके साथ साथ आप ये भी याद कीजिए, वाटरलू का जो युद्ध था वो हुआ था आपका 1815 ईस्वी में और ये नेपोलियन बोनापार्ट का अंतिम युद्ध था। भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था? जल्दी से आंसर कमेंट कीजिए। भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 1942 में। अमीर खुसरो किस सम्राट के दरबार में कवि थे? जल्दी से आंसर कमेंट कीजिए। अमीर खुसरो किस सम्राट के दरबार में कवि थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में।
अगला है, कावेरी नदी किन दो राज्यों के बीच में है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपका है, कावेरी नदी किन दो राज्यों के बीच में है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कर्नाटक और तमिलनाडु राज्यों के बीच में। अगला क्वेश्चन आपका है, भीम का पूरा नाम क्या है? भीम आप ऐप यूज़ करते होंगे, भीम, ठीक है, भीम यूपीआई आप यूज़ करते होंगे, उसका फुल फॉर्म क्या है भीम का? ठीक है, Bharat interface for money, option number A इसका राइट आंसर होगा, भारत इंटरफेस फॉर मनी, ये इसकी फुल फॉर्म है। अगला क्वेश्चन है और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन ये आपका बनता है, कई एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है, जामा मस्जिद किसने बनवाई? जल्दी से आंसर कमेंट कीजिए, जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, शाहजहां ने। किसने करवाया था? शाहजहां ने। अंबेडकर का एक सिद्धांत क्या था? अंबेडकर का एक सिद्धांत क्या था? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इनका सिद्धांत था ऑप्शन नंबर सी, जाति का अभाव। अगला क्वेश्चन है, अविस्मरणीय साहित्यिक चरित्र स्वामी किसने बनाया था? जल्दी से आंसर कमेंट कीजिए। अविस्मरणीय साहित्यिक चरित्र स्वामी किसने बनाया था? इसका राइट आंसर है आपका option number C, R K Narayan ने। सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका यह है, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? जल्दी से आंसर बताइए। इसका आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रपति। जो सुप्रीम कोर्ट है उसके जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनकी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन है, भारत का सर्वोच्च न्यायालय में स्थित है। भारत का सर्वोच्च न्यायालय कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, नई दिल्ली में। उपराष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी होती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है आपका, उपराष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा कितनी होती है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी, 35 वर्ष। अगला क्वेश्चन है, सिक्किम की राजधानी कहाँ है? ये सभी को पता होगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, गंगटोक। अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म है। जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसकी फुल फॉर्म होती है world wide web. Option number A इसका राइट आंसर होगा।
अगला सेट है अट्ठारह और इसका पहला क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय सन में स्थापित हुआ था। जल्दी से अपना आंसर बताइए। विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय किस सन में स्थापित हुआ था? इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ पचानवे में, ठीक है। एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को, एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय स्थापित हुआ था। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है ये भी आपको याद रखना है। इसका मुख्यालय है जेनेवा, स्विट्जरलैंड में, ठीक है। इसको भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा के उपाध्यक्ष का चुनाव कौन करता है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। राज्यसभा के उपाध्यक्ष का चुनाव ऑप्शन नंबर डी राज्यसभा करती है। अगला क्वेश्चन है, अकबर ने कौन से धर्म को चलाया था? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है आपका, अकबर ने कौन से धर्म को चलाया था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, दीन इलाही धर्म को। सार्क का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। सार्क का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर है option number D, Kathmandu, Nepal में, ठीक है। इसके साथ साथ आपको ये भी याद रखना है कि सार्क की स्थापना कब हुई थी। सार्क की स्थापना हुई थी आठ दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी में, ठीक है। कब हुई थी? आठ दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी में। और सार्क की फुल फॉर्म भी आपको याद होनी चाहिए, S A A R के। इसकी जो फुल फॉर्म है वो है आपकी South South Asian South Asian Association Association for Regional Regional Cooperation. इसकी फुल फॉर्म भी आपको याद रखनी है, ठीक है। साथ में इसका सन भी याद रखना है कि इसकी स्थापना कब हुई थी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय मुद्रा की छपाई किसके द्वारा की जाती है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। भारतीय मुद्रा की जो छपाई है वो किसके द्वारा की जाती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा। अगला क्वेश्चन है, सती प्रथा का अंत करने के लिए किसका अतुलनीय योगदान रहा? मोस्ट इंपोर्टेंट ये क्वेश्चन है। सती प्रथा का अंत करने में किसका अतुलनीय योगदान रहा था?
कई एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी राजा राम मोहन राय का। हुमायूं का मकबरा कहाँ है? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हुमायूं का मकबरा कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए दिल्ली में। खानवा का युद्ध कब हुआ? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 1527 में, ठीक है। और 1526 में आपका हुआ था पानीपत का प्रथम युद्ध। सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह कौन सा है? यहाँ पे आपसे उपग्रह पूछा गया है कि सबसे छोटा उपग्रह कौन सा है। इसका राइट आंसर है option number C Deimos. Indica किसकी रचना है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इंडिका किसकी रचना है? यह है आपकी ऑप्शन नंबर सी मैगस्थनीज की। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है जीएसटी की फुल फॉर्म क्या है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। जीएसटी की फुल फॉर्म क्या है? इसका राइट आंसर है option number A goods and services tax. इसकी जो फुल फॉर्म है वो क्या है? Goods and services tax. इसके साथ साथ आपका इसका सन भी याद रखना है कि इसको कब लागू किया गया था। तो ये लागू हुआ था एक जुलाई एक जुलाई 2017 से, ठीक है। इसको भी आपको याद रखना है। लक्ष्य सेन कौन से खेल से संबंधित हैं? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। लक्ष्य सेन कौन से खेल से संबंधित हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बैडमिंटन से। प्रथम विश्व युद्ध कब खत्म हुआ था? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए, ठीक है, क्योंकि सारे ऑप्शन में आंसर गलत है। तो आपको इसको लाइव चैट में कमेंट करना है कि कब विश्व युद्ध खत्म हुआ था। तो इसका राइट आंसर आपका होगा 1918 में, ठीक है। कब हुआ था? 1918 में। 1914 से लेके 1918 तक ये युद्ध चला था, 1918 तक। चलिए अगला क्वेश्चन है, सारे जहां से अच्छा गीत किसने रचा है? तो ये सभी को पता होगा। इसका राइट आंसर आपका होगा option number B Mohammad Iqbal ने। अगला सेट है 19 और इसका पहला क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ? जल्दी से अपना आंसर बताइए, प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 1914 में। इससे पहले वाले क्वेश्चन में पूछा गया था कि पहला विश्व युद्ध कब खत्म हुआ था और यहाँ पे पूछा गया है प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ, तो कब हुआ था? 1914 में।
अगला है, तेलंगाना भारत का राज्य कब बना? जल्दी से अपना आंसर बताइए। तेलंगाना भारत का राज्य कब बना? इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर एक, दो जून 2014 को। मानस अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मानस अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, असम में। इसके साथ साथ एक, एक नेशनल पार्क आपको और याद रखना है, कौन सा? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। काजीरंगा, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान ये भी कहाँ पर है? असम में, ठीक है। और ये एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है। चलिए अगला क्वेश्चन है, किसको भारत रत्न नहीं मिला है? तो इसका राइट आंसर आपका होगा option number A, Narendra Modi को भारत रत्न नहीं मिला है। दुनिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सहारा रेगिस्तान। कबड्डी का मैदान होता है, कबड्डी के मैदान की जो लंबाई और चौड़ाई होती है वो कितनी होती है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, तेरह मीटर, तेरह मीटर गुणा दस मीटर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, उज्जैन इनसे संबंधित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए, उज्जैन किससे संबंधित है? यह है आपका ऑप्शन नंबर ए, कालिदास से संबंधित। और उज्जैन कहाँ पर है? यह आपका मध्य प्रदेश एमपी में, मध्य प्रदेश में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? जल्दी से अपना उत्तर दीजिए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ऑस्ट्रेलिया। भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन है? इसका आंसर लगभग सभी को पता होगा। तो पहली जो राष्ट्रपति थी वो कौन थी? श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। अगला क्वेश्चन है, गोवा भारत का अंग कब बना? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गोवा भारत का अंग कब बना? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 1961 में। डोगरी भाषा कहाँ बोली जाती है? जल्दी से अपना आंसर दीजिए। इसका राइट आंसर है option number A, Jammu Kashmir में। हॉकी के खेल में कितना समय होता है? जल्दी से अपना आंसर बताइए, हॉकी के खेल में कितना समय होता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, 60 मिनट। सऊदी अरब की मुद्रा क्या है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। सऊदी अरब की मुद्रा है ऑप्शन नंबर ए, रियाल।
चिपको आंदोलन किसने चलाया था? इस क्वेश्चन के जो ऑप्शन है वो थोड़ा आपको कंफ्यूज कंफ्यूज में कंफ्यूज करेंगे। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option number A, Sunderlal Bahuguna. ठीक है, वैसे अगर ऑप्शन के हिसाब से देखा जाए तो ये तीनों के तीनों ऑप्शन बिल्कुल सही होंगे, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन या तो ऐसा होना चाहिए था कि जो चिपको आंदोलन था उसके जो अग्रणी नेता थे वो कौन थे, फिर यहाँ पे उत्तर होता सुंदरलाल बहुगुणा। अगर यहाँ पे चलाया की बात की गई है तो शुरुआत जो है चंडी प्रसाद भट्ट और श्रीमती गौरा देवी ने इसकी की थी और आगे जाकर इसका नेतृत्व जो है सुंदरलाल बहुगुणा ने किया था। तो इसके ऑप्शन थोड़ा कंफ्यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य किस राज्य से अलग हुआ था? जल्दी से अपना आंसर बताइए। उत्तराखंड राज्य किस राज्य से अलग हुआ था? इसका राइट आंसर है option number A, Uttar Pradesh से। अगला सेट है बीस और इसका पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जम्मू और कश्मीर। अगला क्वेश्चन है, दादर एवं नागर हवेली की राजधानी कौन सी है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सिलवासा। अगला क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन कब हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन कब हुआ था? ठीक है, तो ये हुआ था आपका एक अगस्त 1920 को। ठीक है, इसको आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, वास्को डिगामा किसके काल में भारत आया था? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। वास्को डिगामा भारत किसके काल में आया था? इसका राइट आंसर है option number C, Sikandar Lodi के काल में। ठीक है, और ये भारत कब आया था? ये आया था चौदह सौ अट्ठानबे को। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, नौरोज त्योहार किस धर्म का है? जल्दी से अपना आंसर दीजिए। नौरोज त्योहार किस धर्म का है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पारसी धर्म का। अगला क्वेश्चन है, इन्फेंट्री सेना स्कूल कहाँ है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इन्फेंट्री सेना स्कूल कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर होगा option number B, Mhow, Madhya Pradesh. ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय में जजों की आयु सीमा क्या होती है? सर्वोच्च न्यायालय में जो सुप्रीम कोर्ट है उसमें जो जज होते हैं उनकी आयु क्या होती है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, पैंसठ वर्ष।
सुप्रीम कोर्ट में जो जज होते हैं उनकी जो आयु होती है वो क्या होती है? पैंसठ वर्ष। आयु सीमा कितनी होती है? पैंसठ वर्ष। 1971 के युद्ध के बाद किनको भारत के फील्ड मार्शल पद से अलंकृत किया गया था? 1971 के युद्ध के बाद भारत का फील्ड मार्शल पद किसको दिया गया था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी मानेकशॉ को। अगला क्वेश्चन है, चीनी का कटोरा कहलाता है। जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। चीनी का कटोरा कहलाता है option number C Cuba. Lakshmibai कहाँ की रानी थी? जल्दी से आंसर दीजिए। लक्ष्मीबाई कहाँ की रानी थी? ऑप्शन नंबर डी झांसी की। ज्ञानपीठ पुरस्कार का संबंध है, ज्ञानपीठ पुरस्कार का संबंध किससे है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी साहित्य से। साहित्य के क्षेत्र में ये पुरस्कार दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मिल्खा सिंह जाने जाते हैं, मिल्खा सिंह किस नाम से जाने जाते हैं? इसका राइट आंसर है option number A flying Sikh के। रिएक्टर स्केल से क्या मापा जाता है? ये साइंस का क्वेश्चन है, जल्दी से इसका आंसर दीजिए। रिएक्टर स्केल से क्या मापा जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी भूकंप की तीव्रता। गीता फोगाट किस खेल से संबंधित हैं? जल्दी से आंसर दीजिए। गीता फोगाट किस खेल से संबंधित हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कुश्ती से। राष्ट्रीय गीत के रचयिता कौन हैं? जल्दी से आंसर दीजिए। राष्ट्रीय गीत के रचयिता कौन हैं? इसका राइट आंसर है option number B Bankim Chandra Chatterjee. और राष्ट्रगीत क्या है? वंदे मातरम। इसका मतलब है वंदे मातरम की रचना किसने की है? बंकिम चंद्र चटर्जी ने। अगला क्वेश्चन है, राजीव गांधी की बम धमाके में मृत्यु कहाँ हुई थी? जल्दी से आंसर दीजिए। राजीव गांधी की बम धमाके में मृत्यु कहाँ हुई थी? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी श्री पेरम्बदूर। कहाँ पर हुई थी? श्री पेरम्बदूर तमिलनाडु में। ठीक है, श्री पेरम्बदूर तमिलनाडु में, तमिलनाडु में। और कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यानवे में। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की राजधानी क्या है? जल्दी से आंसर दीजिए। इसका राइट आंसर है option number D Jaipur. Rajasthan की राजधानी क्या है? जयपुर। अगला क्वेश्चन है, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? इसका राइट आंसर होगा option number B Graham Bell ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले व्यक्ति हैं।
ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले पहले व्यक्ति हैं, ठीक है, जो प्रथम व्यक्ति थे जिनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, ये कौन है? इसका राइट आंसर है option number B Govind Shankar Kurup. इनको पहली बार ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था और कब दिया गया था? 1965 में। ये भी आपको याद रखना है। प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्तकर्ता जो व्यक्ति हैं वो कौन है? गोविंद कुरूप शर्मा। और कब दिया गया था? 1965 में। अगला क्वेश्चन है, असम में स्थित पुल का नाम क्या है? जल्दी से इसका आंसर दीजिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी भूपेन हजारिका पुल। अगला है, जवाहर नहर योजना की शुरुआत कब हुई थी? यहाँ पे जवाहर यो-, रोजगार योजना नहीं है, क्या है? जवाहर नहर योजना। इसकी शुरुआत हुई थी ऑप्शन नंबर बी 1976 में, ठीक है। और जवाहर रोजगार जो योजना है उसकी शुरुआत हुई थी 1989 में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, पानीपत का प्रथम युद्ध कब लड़ा गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पानीपत का प्रथम युद्ध कब लड़ा गया था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 21 अप्रैल 1926 को। और किसके बीच हुआ था? बाबर तथा इब्राहिम लोदी के बीच। अगला क्वेश्चन है, विनेश फोगाट का संबंध किस जिले से है? जल्दी से आंसर कमेंट कीजिए। इस क्वेश्चन के जो ये चारों ऑप्शन हैं, ये चारों ऑप्शन गलत हैं, ठीक है। आप जल्दी से अपना आंसर बताइए। विनेश फोगाट का संबंध किस जिले से है? इनका संबंध है हरियाणा के, हरियाणा के भिवानी जिले से, भिवानी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बांग्लादेश के बंटवारे के समय कितने देशों के मध्य युद्ध हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बांग्लादेश का जब बंटवारा हुआ था उस टाइम पर कितने देशों के बीच युद्ध हुआ था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए तीन देशों के बीच। अब ये तीन देश कौन से हैं? एक है आपका पाकिस्तान, पाकिस्तान, पाकिस्तान के खिलाफ भारत और बांग्लादेश ने मिलकर लड़ाई लड़ी थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, विश्व मानवता दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी से आंसर कमेंट कीजिए। विश्व मानवता दिवस कब मनाया जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 19 अगस्त को। अगला क्वेश्चन है, गिरिजा देवी का संबंध किससे है? जल्दी से आंसर कमेंट कीजिए। गिरिजा देवी का संबंध, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी संगीत से। संयुक्त राष्ट्र संघ में स्थायी सदस्य देश कौन से हैं? जल्दी से आंसर कमेंट कीजिए। स्थायी सदस्य देश किसमें? संयुक्त राष्ट्र संघ में। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए अमेरिका, रूस, चीन, फ्रांस और ब्रिटेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ है? जल्दी से आंसर बताइए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, लखनऊ में। अगला सेट है 22 और इसका पहला क्वेश्चन है, 1965 के युद्ध के दौरान भारत का प्रधानमंत्री कौन था? जल्दी से अपना आंसर बताइए। 1965 के युद्ध के दौरान भारत के प्रधानमंत्री थे। इसका राइट आंसर आपका होगा option number B, Lal Bahadur Shastri. और ये युद्ध किसके बीच हुआ था? भारत और पाकिस्तान के बीच। ठीक है, भारत और पाक के बीच। अगला क्वेश्चन है, डूरंड कप किससे संबंधित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। डूरंड कप किससे संबंधित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, हॉकी से। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत स्वतंत्र कब हुआ? जल्दी से अपना आंसर बताइए। तो कब हुआ था? 15 अगस्त 1947 को। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी, पत्रकारिता के क्षेत्र से। अगला क्वेश्चन है, 2024 का ओलंपिक का आयोजन करने वाला देश है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। 2024 का ओलंपिक का आयोजन करने वाला देश है। इसका राइट आंसर होगा option number A, France, Paris. अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुसार विदेश नीति कौन से अनुच्छेद में होती है या कौन से अनुच्छेद में है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 51 में। अगला क्वेश्चन है, के विरुद्ध थे? जल्दी से आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मूर्ति पूजा की। अगला क्वेश्चन है, फुटबॉल विश्व कप 2022 कहाँ आयोजित होगा? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फुटबॉल 2022 कहाँ आयोजित होगा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, दोहा के, दोहा कतर में। ठीक है, कतर के दोहा में। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी का जन्म कहाँ हुआ था? जल्दी से आंसर बताइए। इसका राइट आंसर है option number C, Porbandar, Gujarat में। और कब हुआ था? दो अक्टूबर, दो अक्टूबर अट्ठारह सौ उनहत्तर को। ठीक है, कब हुआ था महात्मा गांधी का जन्म? 2 अक्टूबर अट्ठारह सौ उनहत्तर को। अगला क्वेश्चन है, बस्तर कहाँ है? बस्तर एक जगह का नाम है और ये कहाँ पर है? यह है आपका ऑप्शन नंबर ए, छत्तीसगढ़ में। ठीक है, कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में। अगला क्वेश्चन है, बिरजू महाराज का नाम किस लिए जाना जाता है या बिरजू महाराज किससे संबंधित हैं? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी, कथक नृत्य से। ठीक है, और जो ये कथक नृत्य है ये आपका उत्तर प्रदेश का नृत्य है। ठीक है, उत्तर प्रदेश या उत्तर भारत का नृत्य है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन ऐसे बन के आ सकता है कि कथक नृत्य का संबंध किस राज्य से है, किससे है? उत्तर प्रदेश या उत्तर भारत से। भारत में अंग्रेजों ने सर्वप्रथम फैक्ट्री 1608 में कहाँ स्थापित की थी? जल्दी से आंसर दीजिए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, सूरत में। अगला क्वेश्चन है, विद्युत से चलने वाली भारत में प्रथम रेलगाड़ी कौन सी, सॉरी कब चली थी? विद्युत से चलने वाली भारत में प्रथम रेलगाड़ी चली, कब चली थी? ये चली थी आपकी ऑप्शन नंबर डी 1925 में। नारायण कार्तिकेय का संबंध है, जल्दी से आंसर दीजिए। इनका संबंध है option number B formula one race से। स्वर्णिम चतुर्भुज योजना किस काम से जुड़ी हुई है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। स्वर्णिम चतुर्भुज योजना किस काम से जुड़ी हुई है? ये जुड़ी हुई है ऑप्शन नंबर बी सड़क निर्माण से। अगला सेट है तेईस और इसका पहला क्वेश्चन है, सुश्री रीना कौशल वाली पहली भारतीय महिला हैं। ये कौन सी पहली भारतीय महिला है? ये है आपकी Sushri Rani Kaushal, option number C दक्षिणी ध्रुव के लिए स्की करने वाली पहली भारतीय महिला है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, होमी भाभा पुरस्कार निम्न फील्ड में से में विशेष योगदान के लिए दिया जाता है। जो होमी भाभा पुरस्कार है वो किस फील्ड में विशेष योगदान के लिए दिया जाता है? जल्दी से आंसर दीजिए। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी परमाणु ऊर्जा के क्षेत्र में विशेष योगदान के लिए यह पुरस्कार दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, हायर देन होप किसकी जीवनी है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर आपका है option number C Nelson Mandela की। अगला क्वेश्चन है, भारत में चलित न्यायालय किसका मानस पुत्र है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। भारत में जो चलित न्यायालय है वो किसका मानस पुत्र है? यह है आपका option number C doctor APJ Abdul Kalam का। निम्नलिखित में से वर्ष 2016 के लिए अशोक चक्र वीरता पुरस्कार मिल गया है, किसे मिला है? ठीक है, 2016 में जो अशोक चक्र मिला था वो किसे मिला था? इसका राइट आंसर आपका है option number B lance Naik Mohan Nath Goswami को।
हरित सूचकांक द्वारा विकसित किया गया है। हरित सूचकांक किसके द्वारा विकसित किया गया है? इसको विकसित किया है ऑप्शन नंबर सी, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम द्वारा। निम्नलिखित में से कौन सही ढंग से संक्षिप्त नहीं है? इनमें से कौन सा सही ढंग से संक्षिप्त नहीं है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर सी, IFC जो है ये सही ढंग से संक्षिप्त नहीं है। इसकी फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल, यहाँ पे आएगा अंतरराष्ट्रीय, ठीक है, international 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 finance finance corporation corporation, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ रखा है औद्योगिक, जबकि यहाँ पे क्या आएगा अंतरराष्ट्रीय, ठीक है। बाकी बाकियों को आप देख लेना। बाकी आपका पहला है E I E E E electronics and electrical engineers संस्थान, दूसरा आपका है I E L T S, इसका मतलब है अंतर्राष्ट्रीय अंग्रेजी भाषा परीक्षण प्रणाली, और चौथा आपका है I F S भारतीय विदेश सेवा। तो इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी, इसका मतलब होगा इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन। अगला क्वेश्चन है, जो ठीक से मेल नहीं खाती, इनमें से कौन सा ठीक से मेल नहीं खाता? इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर डी, 26 सितंबर कारगिल विजय दिवस। कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है? ये आपका मनाया जाता है 26 जुलाई को। कब मनाया जाता है? 26 जुलाई को, जबकि यहाँ पे क्या दिया गया है 26 सितंबर, जो कि गलत है। बाकी ये सारे बिल्कुल सही हैं। 8 अक्टूबर को भारतीय एयरफोर्स दिवस, 15 जनवरी को भारतीय सेना दिवस और 4 दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस। अगला क्वेश्चन है, ओलंपिक मशाल का प्रतीक है। जल्दी से आंसर दीजिए, ओलंपिक मशाल का प्रतीक क्या है? इसका प्रतीक है ऑप्शन नंबर बी, प्राचीन और आधुनिक खेलों के बीच निरंतरता। अगला क्वेश्चन है, I A M A I का पूर्ण रूप क्या है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। I A M A I का पूर्ण रूप क्या है? इसका, इसकी फुल फॉर्म है इंटरनेट और मोबाइल एसोसिएशन ऑफ इंडिया। अगला क्वेश्चन है, रामायण किसने लिखी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रामायण की रचना किसने की? महर्षि वाल्मीकि ने, ऑप्शन नंबर ए। मनु भाकर किस खेल से संबंधित हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर बी, निशानेबाजी से। श्रीलंका भारत से कौन सी दिशा में स्थित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। यह है आपका ऑप्शन नंबर डी, दक्षिण दिशा में। अगला क्वेश्चन है,
चंद्रगुप्त के पोते का नाम क्या था? जल्दी से अपना आंसर बताइए। चंद्रगुप्त के पोते का नाम क्या था? इनके पोते का नाम था ऑप्शन नंबर बी अशोक। अगला क्वेश्चन है, अंग किस जनपद की राजधानी थी? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी वैशाली की। अगला सेट आपका है 24 और इसका पहला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी सातवां। ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है। अगला है, रोम साम्राज्य किसने स्थापित किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रोम साम्राज्य किसने स्थापित किया था? इसका राइट आंसर है option number A Augustus Caesar ने। भारत की पहली सॉरी भारत की सबसे पुरानी तेल रिफाइनरी कौन सी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। भारत की पहली सबसे पुरानी रिफाइनरी कौन सी है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए दिगबोई। और ये कहाँ पर है? असम में। कहाँ पर है? असम में। अगला क्वेश्चन है, 1930 में प्रथम दांडी यात्रा कहाँ से शुरू हुई थी? ये क्वेश्चन मैं पहले करवा चुका हूँ। ये शुरू हुई थी आपकी ऑप्शन नंबर ए साबरमती आश्रम अहमदाबाद गुजरात से। और कब हुई थी? 12 मार्च 1930 को। अगला क्वेश्चन है, सीमांत गांधी किसे कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। इसका राइट आंसर आपका होगा option number D sorry option number B Khan Bahadur Ghaffar Khan. अगला क्वेश्चन है, किसने कहा आज़ादी मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। किसने कहा था आज़ादी मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है? ये कहा था ऑप्शन नंबर बी लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? जल्दी से अपना आंसर बताइए। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? इसकी स्थापना की गई थी एक अप्रैल एक अप्रैल 1935 को। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर स्थित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। सरदार सरोवर बांध किस नदी पर स्थित है? यह आपका option number D Narmada Gujarat में, ठीक है। भारत के किस खिलाड़ी को पहला राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर आपका है option number B Viswanathan Anand को।
अगला क्वेश्चन है, पुष्कर मेले का आयोजन किस राज्य में होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पुष्कर मेले का आयोजन किस राज्य में होता है? इसका आयोजन होता है ऑप्शन नंबर बी राजस्थान में। अगला क्वेश्चन है, विश्व में चावल का सबसे अधिक निर्यातक देश कौन सा है? जल्दी से आंसर बताइए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी भारत। सबसे अधिक निर्यातक देश कौन सा है? भारत। अगला क्वेश्चन है, नावा का लेड़ा नावा का लेवाड़ा नावा कालेवाड़ा उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? जल्दी से आंसर दीजिए। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर डी उड़ीसा में। चार शेरों वाला अशोक स्तंभ कहाँ पर स्थित है? जल्दी से आंसर दीजिए। यह है आपका ऑप्शन नंबर डी सारनाथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काबुल कहाँ की राजधानी है? जल्दी से आंसर बताइए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी अफगानिस्तान की। अगला क्वेश्चन है, नाटो की स्थापना कब हुई? नाटो की स्थापना कब हुई? जल्दी से अपना आंसर दीजिए। इसकी स्थापना हुई है ऑप्शन नंबर ए चार अप्रैल चार अप्रैल उन्नीस सौ उनपचास को, ठीक है। और इसके साथ साथ आपको इसकी फुल फॉर्म भी याद रखनी है, North North Atlantic Atlantic Treaty Treaty Organisation Organisation. साथ साथ में आपको ये भी याद रखना है कि इसका मुख्यालय कहाँ है। इसका मुख्यालय है ब्रुसेल्स ब्रुसेल्स बेल्जियम में, बेल्जियम में। तो इतनी जानकारी आपको इस क्वेश्चन से प्राप्त होती है। अगला क्वेश्चन है, अगला सेट आपका है 25 और इसका पहला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में सबसे बड़ा देश कौन सा है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में सबसे बड़ा देश कौन सा है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए रूस। सरदार पटेल की एकता की मूर्ति किस जिले में है? विश्व की सबसे ऊंची मूर्ति जिसकी लंबाई कितनी है? एक सौ बयासी मीटर, ठीक है। तो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी किस जिले में स्थित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी नर्मदा जिला गुजरात। महिलाओं के लिए निम्न में से किसमें स्थान आरक्षित है? जल्दी से आंसर बताइए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी पंचायती राज में। बंगाल का पुराना नाम क्या है? जल्दी से आंसर बताइए। बंगाल का पुराना नाम, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी गौड़।
अगला क्वेश्चन है, पेरिस किस नदी के किनारे बसा है? जल्दी से आंसर दीजिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सीन नदी के। राष्ट्रीय वानस्पतिक अनुसंधान संस्थान कौन से शहर में स्थित है? जल्दी से आंसर बताइए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, लखनऊ में। अभ्रक का विश्व में सबसे अधिक उत्पादक देश कौन सा है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। अभ्रक का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? यह है आपका ऑप्शन नंबर डी, भारत। पलासी यानी पश्चिम बंगाल की जो लड़ाई थी वो किस वर्ष लड़ी गई? पलासी का युद्ध कब हुआ है? ये आपका हुआ है ऑप्शन नंबर सी, सत्रह सौ सत्तावन में। और किसके बीच हुआ था? ये हुआ था सिराजुद्दौला, सिराजुद्दौला और अंग्रेजों के बीच। अगला क्वेश्चन है, सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा की रचना किसने की है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मोहम्मद इकबाल ने। अगला है, खजुराहो गुफा किस राज्य में है? जल्दी से आंसर बताइए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मध्य प्रदेश में। वायुसेना का कौन सा पायलट 27 फरवरी 2019 को पाकिस्तानी क्षेत्र में उतर गया था? तो ये पायलट थे आपके ऑप्शन नंबर बी, अभिना अभिनंदन वर्धमान, अभिनंदन वर्धमान। अगला क्वेश्चन है, लाल ग्रह के रूप में कौन सा ग्रह जाना जाता है? तो लाल ग्रह के रूप में जाना जाता है ऑप्शन नंबर बी, मंगल ग्रह। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध सेंट कैथेड्रल चर्च कहाँ पर स्थित है? ये चर्च स्थित है आपका ऑप्शन नंबर बी, गोवा में। अगला क्वेश्चन है, भारत के झंडे की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या है? जो भारत का झंडा है इसकी लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, तीन अनुपात दो। पश्चिमी तट पर सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है? अब यहाँ पे क्वेश्चन को आपको ध्यान से पढ़ना है, कैसा बंदरगाह है? प्राकृतिक। तो इसका राइट आंसर है option number D, Mumbai. Set 26 का पहला क्वेश्चन है, कारगिल युद्ध के समय भारतीय सेना के जनरल कौन थे? जल्दी से अपना आंसर बताइए। कारगिल युद्ध के समय भारतीय सेना के जनरल, इसका राइट आंसर आपका है option number A, Ved Prakash Malik या बीपी मलिक। अगला क्वेश्चन है, 1913 में बनी पहली भारतीय फिल्म हरिश्चंद्र के निर्देशक कौन थे? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है।
1913 में बनी पहली भारतीय फिल्म हरीशचंद्र के निर्देशक कौन थे? इसका राइट आंसर है option number B Dada Saheb Phalke. इसके साथ साथ इससे आपके दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बनते हैं। भारत की पहली फिल्म कब बनी थी? 1913 में, और कौन सी थी? हरीशचंद्र। ठीक है, तो इनको भी आपको याद रखना है। किस देश को नील नदी का वरदान कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस देश को नील नदी का वरदान कहा जाता है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी इजिप्ट या मिस्र देश को। किसको कहते हैं? मिस्र देश को। भारतीय मानक समय सन में आरंभ हुआ था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय मानक समय जो है 1906 में आरंभ हुआ था और इसको जो है 1947 से घोषित या लागू कर दिया गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, पत्थर, शिला, ईंट या लोहे पर लिखी जानकारी को कहते हैं। पत्थर, शिला, ईंट या लोहे पर लिखी जानकारी को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है ऑप्शन नंबर एक शिलालेख। क्या कहते हैं? शिलालेख। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या के हिसाब से दुनिया का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। जनसंख्या के हिसाब से दुनिया का सबसे बड़ा शहर, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए टोक्यो, और ये कहाँ पर है? जापान में। गौतम बुद्ध ने अपना पहला धर्मोपदेश कहाँ दिया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने अपना पहला धर्मोपदेश कहाँ दिया था? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी सारनाथ में। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह किसने कहा था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह किसने कहा था? यह कहा था आपका option number A Lokmanya Bal Gangadhar Tilak ने। डोकलाम स्थान कहाँ पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डोकलाम स्थान कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए भूटान में। कहाँ पर है? भूटान में। गेटवे ऑफ इंडिया स्थित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये क्वेश्चन आ चुका है। तो गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ पर स्थित है? ये है आपका ऑप्शन नंबर बी मुंबई में। अगला क्वेश्चन है, जीएसटी में टी शब्द का अर्थ क्या है? जीएसटी में टी शब्द का अर्थ क्या है? जीएसटी की फुल फॉर्म होती है goods and services services tax. ठीक है, तो यहाँ पे जो टी का मतलब है वो क्या है? टैक्स। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा।
नरोरा परमाणु ऊर्जा स्टेशन किस राज्य में है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। नरोरा परमाणु ऊर्जा स्टेशन किस राज्य में है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उत्तर प्रदेश राज्य में। दुनिया का सबसे बड़ा समुद्र कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दुनिया का सबसे बड़ा समुद्र कौन सा है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी, प्रशांत महासागर या पैसिफिक ओशिन। रियर एडमिरल पद किस सेना के, के किस अंग में है? रियर एडमिरल पद किस सेना में होता है? ठीक है, जल्दी से अपना आंसर बताइए। तो ये आपका होता है ऑप्शन नंबर डी, जल सेना यानी नेवी में। अगला क्वेश्चन है, मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर आपका है option number A, Madurai, Tamil Nadu में। ठीक है, तमिलनाडु में। अगला सेट आपका है 27 और इसका पहला क्वेश्चन है, पुर्तगाली यात्री वास्को डिगामा का कालीकट आने पर भव्य स्वागत करने वाले भारतीय राजा का नाम बताइए। पुर्तगाली यात्री वास्को डिगामा का कालीकट आने पर भव्य स्वागत करने वाले भारतीय राजा का नाम बताइए। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी, ज़ेमेरिन। इसके साथ साथ वास्को डिगामा कहाँ का यात्री था? ये था आपका पुर्तगाल का, पुर्तगाल का। ठीक है, दूसरा ये कब भारत आया था? ये आया था चौदह सौ अट्ठानबे में। ठीक है, और कहाँ पर आया था? कालीकट पर। 1971 के भारत पाक युद्ध के समय भारतीय सेना के जनरल कौन थे? जल्दी से अपना आंसर बताइए। 1971 के भारत पाक युद्ध के समय भारतीय सेना के जनरल कौन थे? इसका राइट आंसर आपका है option number A, Manekshaw. BSF का पूरा नाम क्या है? बीएसएफ की फुल फॉर्म क्या है? तो इसकी फुल फॉर्म है border border security security force. ठीक है, फोर्स यानी सीमा सुरक्षा बल, ऑप्शन नंबर ए।
बालाकोट स्थान किस देश में स्थित है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी पाकिस्तान में। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा का पहला अध्यक्ष कौन था? जल्दी से अपना आंसर बताइए। लोकसभा का पहला अध्यक्ष कौन था? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर आपका है option number A G V Mavalankar. अगला क्वेश्चन है, छत्रपति शिवाजी को हराने के लिए औरंगजेब ने निम्न में से किसको भेजा था? जल्दी से इसका आंसर बताइए। छत्रपति शिवाजी को हराने के लिए औरंगजेब ने निम्न में से किसको भेजा था? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर डी राजा जयसिंह को। आरंभिक बौद्ध साहित्य किस भाषा में रचे गए हैं? जल्दी से इसका आंसर बताइए। आरंभिक बौद्ध साहित्य किस भाषा में रचे गए थे? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए पाली भाषा में। भारत में लड़की लड़के की क्रमशः शादी की न्यूनतम आयु क्या है? तो ये सभी को पता होगा। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी 18 और 21। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी लद्दाख। संसार में सबसे पहली महिला प्रधानमंत्री किस देश की थी? विश्व की सबसे पहली महिला प्रधानमंत्री किस देश की थी? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी श्रीलंका की। ठीक है, और इनका नाम था श्री मावो श्री मावो श्री मावो भंडार नायके भंडार नायके। ठीक है, तो इस इनका नाम भी आपको याद रखना है। कई बार नाम पूछ लिया जाता है कि विश्व की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी, तो कौन थी? श्री मावो भंडार नायके। अगला क्वेश्चन है, भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? जल्दी से इसका आंसर बताइए। भारत में वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी देहरादून में। भारत में रेल के डिब्बे कहाँ बनाए जाते हैं? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। भारत में रेल के डिब्बे कहाँ बनाए जाते हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी कपूरथला पेरम्बूर में।
अगला क्वेश्चन है, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? इसका राइट आंसर आपका है option number B Lal Bahadur Shastri ने। बजरंग पुनिया किस खेल से संबंधित हैं? जल्दी से अपना आंसर बताइए। बजरंग पुनिया किस खेल से संबंधित हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कुश्ती से। आईएसआई एजेंसी किस देश से जुड़ी हुई है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पाकिस्तान से। अगला सेट है 28 और इसका पहला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है ऑप्शन नंबर बी 1 दिसंबर को। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार ये क्वेश्चन आ चुका है। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है? यूएनओ का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका राइट आंसर आपका है option number C New York USA में, ठीक है। और इसके साथ साथ आपको ये भी याद रखना है इसकी स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 में, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। 1965 के भारत पाक युद्ध के समय भारतीय सेना के जनरल कौन थे? जल्दी से अपना आंसर बताइए। 1965 के भारत पाकिस्तान युद्ध के समय भारतीय सेना के जनरल थे। इसका राइट आंसर आपका है option number B J N Chaudhary. CBI का पूरा नाम क्या है? सीबीआई की फुल फॉर्म क्या है? तो इसका राइट आंसर आपका है option number C Central Bureau of Investigation. Kaziranga किसके लिए जाना जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट ये क्वेश्चन आपका है, काजीरंगा किसके लिए जाना जाता है? तो ये आपका जाना जाता है एक सींग वाले, एक सींग वाले, सींग वाले गेंडे के लिए, ठीक है, एक सींग वाला गेंडा। तो इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर डी राइनो के लिए, ठीक है। इसके साथ साथ आपसे ये भी पूछ लिया जा सकता है कि काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कौन से राज्य में है? तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। तो ये आपका है असम में। कहाँ पर है? असम में, ठीक है। तो इसको भी आपको याद रखना है। वंदे मातरम यह गीत किसने लिखा? जल्दी से अपना आंसर बताइए। वंदे मातरम किसने लिखा है? तो ये लिखा है option number C Bankim Chandra Chatterjee ने।
भारत में दिया जाने वाला वीरता का सर्वोच्च पुरस्कार क्या है? तो भारत में जो वीरता का सर्वोच्च पुरस्कार होता है वो है आपका परमवीर चक्र, परमवीर चक्र, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका होगा option number A, P B C या परमवीर चक्र। श्रीहरिकोटा किस राज्य में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये आपका स्थित है option number B, Andhra Pradesh में। मध्य रात्रि के सूर्य का देश किसे कहा जाता है? तो ये कहते हैं ऑप्शन नंबर बी, नॉर्वे को। अजीत वाडेकर किस खेल से जुड़े हैं? अजीत वाडेकर किस खेल से जुड़े हुए हैं? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, क्रिकेट से। सर्वोच्च न्यायालय में नियुक्ति होने वाली प्रथम महिला जज कौन थी? सर्वोच्च न्यायालय में नियुक्त होने वाली प्रथम महिला जज कौन थी? जल्दी से अपना आंसर बताइए, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। सुप्रीम कोर्ट में अपॉइंट होने वाली पहली महिला जज कौन थी? तो ये आपकी थी option number C, M Fathima Beevi. अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय वैज्ञानिक को न केवल नोबेल पुरस्कार बल्कि भारत रत्न भी प्राप्त करने का गौरव मिला? ऐसे कौन से भारतीय वैज्ञानिक हैं जिनको नोबेल पुरस्कार के साथ साथ भारत रत्न भी मिला है? तो ये वैज्ञानिक हैं आपके option number C, C V Raman. Tarain के द्वितीय युद्ध में किसने किसको पराजित किया था? तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? ग्यारह सौ इक्यानबे में, और पहला युद्ध हुआ था आपका ग्यारह सौ, सॉरी, ग्यारह सौ बयानबे में द्वितीय और ग्यारह सौ इक्यानबे में पहला युद्ध हुआ था। फर्स्ट हुआ था ग्यारह सौ इक्यानबे में और सेकेंड हुआ था ग्यारह सौ बयानबे में, ठीक है। तो दूसरे युद्ध में जो है मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज को हराया था, ठीक है, और पहले युद्ध में पृथ्वीराज ने मोहम्मद गौरी को हराया था। सन 1905 के बंगाल विभाजन के समय वायसराय कौन था? तो इसके साथ साथ आपको ये भी याद रखना है बंगाल विभाजन कब हुआ था? 1905 में, और उस समय जो वायसराय थे वो थे आपके option number A, Lord Curzon. करो या मरो का नारा किसने दिया? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसको दिया है आपका option number B, Mahatma Gandhi ने। अगला सेट आपका है उनतीस और इसका पहला क्वेश्चन है, पंचशील समझौता किन देशों के बीच हुआ? जल्दी से अपना आंसर बताइए। पंचशील समझौता किन देशों के बीच हुआ? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी, भारत और चीन के बीच।
देवधर ट्रो, ट्रॉफी किस खेल से जुड़ी हुई है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। देवधर ट्रॉफी किस खेल से जुड़ी हुई है? तो ये आपकी जुड़ी हुई है ऑप्शन नंबर सी, क्रिकेट से। दिलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। दिलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये आपका स्थित है ऑप्शन नंबर बी, राजस्थान में। शांति निकेतन निम्न में से किस व्यक्ति से संबंधित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। शांति निकेतन इनमें से किस व्यक्ति से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, रविंद्रनाथ टैगोर से। ब्राजील किस पदार्थ का सबसे बड़ा निर्यात करता है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। ब्राजील किस पदार्थ का सबसे बड़ा निर्यातक है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी, कॉफ़ी का। उबेर कप किस खेल से संबंधित है? उबेर कप किस खेल से संबंधित है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, महिला बैडमिंटन से, विश्व महिला बैडमिंटन से। अगला क्वेश्चन है, सर्जिकल स्ट्राइक सितंबर 2016 के समय भारतीय सेना का जनरल कौन था? 2016 में जब सर्जिकल स्ट्राइक हुई थी उस समय भारतीय सेना का जनरल कौन था? तो ये थे आपके option number B, general Dalbir Singh Suhag. Bangladesh की राष्ट्रीय मुद्रा किस नाम से जानी जाती है? तो बांग्लादेश की राष्ट्रीय मुद्रा है आपकी ऑप्शन नंबर सी, टका। संयुक्त राष्ट्र संघ किस साल बना था? अभी अभी मैंने आपको बताया है, संयुक्त राष्ट्र संघ बना था 24 अक्टूबर 1945 में, ठीक है। और इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क यूएसए में है। आई ए, आई ए ई सी का पूरा नाम क्या है? आई ए ई सी का पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम है आई ए ई सी। इसका पूरा नाम है Indian, Indian atomic, atomic energy, energy commission, ठीक है। क्या नाम है? कमी, कमीशन, ठीक है। इंडियन एटॉमिक एनर्जी कमीशन यानी भारतीय परमाणु ऊर्जा आयोग। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, वायसराय भारत में किसका प्रतिनिधित्व करता था? जब वायसराय होते थे तो ये भारत में किसका प्रतिनिधित्व करते थे? तो इसका राइट आंसर आपका है option number C, British crown का, यानी ब्रिटिश सिंहासन का।
भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति। तो ये थे आपके option number C doctor Sarvepalli Radhakrishnan. अगला क्वेश्चन है, चीन ने भारत पर कब आक्रमण किया था? जल्दी से अपना आंसर बताइए। तो चीन ने भारत पर उन्नीस सौ बासठ में आक्रमण किया था। भाषाई आधार पर गठित भारत का प्रथम राज्य कौन सा था? भाषा के आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा था? तो ये था आपका ऑप्शन नंबर ए आंध्र प्रदेश। और ये कब गठित हुआ था? ये हुआ था उन्नीस सौ तिरपन में। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष शब्द कब जोड़े गए थे? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये जोड़े गए थे ऑप्शन नंबर सी बयालीसवें संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। कभी-कभी क्वेश्चन ऐसे आता है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में कौन से शब्द जोड़े गए थे, और ऑप्शन में आपको ऐसे ही दे देगा समाजवादी व धर्मनिरपेक्ष, और उसके साथ तीन ऑप्शन और डालेगा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी बयालीसवें संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। अगला सेट है तीस और इसका पहला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो ये आपका हुआ था मुंबई में। इसके साथ साथ दो पॉइंट और इम्पोर्टेंट हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अट्ठारह सौ पिचासी में। और इस अधिवेशन की अध्यक्षता, जो मुंबई में अधिवेशन हुआ था अट्ठारह सौ पिचासी में, इसकी जो अध्यक्षता की थी वो किसने की थी? व्योमेश चंद्र, व्योमेश चंद्र बनर्जी ने। ठीक है, किसने की थी? व्योमेश चंद्र बनर्जी ने। तो ये दो पॉइंट भी आपको याद रखने हैं। वंदे मातरम किस पुस्तक से लिया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, वंदे मातरम गीत किस पुस्तक से लिया गया है? तो ये आपका लिया गया है ऑप्शन नंबर सी आनंद मठ से। चंद्रगुप्त द्वितीय के समय भारत में कौन यात्री आया था? चंद्रगुप्त द्वितीय के समय भारत में आने वाला यात्री कौन था? तो ये आपका था ऑप्शन नंबर ए फाह्यान। और ये कहाँ का यात्री था? ये था आपका चीन का यात्री। अगला क्वेश्चन है, ए बी एम का पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम है anti ballistic missile. Option number A इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, हिंदू मुस्लिम की एकता बढ़ाने के लिए किस आंदोलन ने सहयोग दिया? हिंदू मुस्लिम की एकता बढ़ाने के लिए किस आंदोलन ने सहयोग किया? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी, खिलाफत आंदोलन ने। स्वतंत्रता के समय कांग्रेस अध्यक्ष कौन थे? जल्दी से अपना आंसर बताइए। स्वतंत्रता के समय कांग्रेस अध्यक्ष कौन थे? इसका राइट आंसर आपका है option number C, J B Kripalani. Roger Federer कहाँ के निवासी हैं? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। रॉजर फेडरर कहाँ के निवासी हैं? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी, स्विट्जरलैंड के। पंडित केलुचरण महापात्र यह नाम किससे जुड़ा हुआ है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर डी, ओडिशा नृत्य से। रोवर्स कप किस खेल से संबंधित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। रोवर्स कप किस खेल से संबंधित है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, फुटबॉल से। राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? तो ये कर सकता है ऑप्शन नंबर बी, बावन सदस्य। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा की सदस्य संख्या है। जल्दी से अपना आंसर बताइए। लोकसभा की सदस्य संख्या कितनी है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी, कुल सदस्य संख्या है आपकी पाँच सौ बावन, जबकि इस बुक में इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी दिया है जो कि गलत है, ठीक है। और वर्तमान में जो लोकसभा की लोकसभा में जो सदस्य हैं वो कितने हैं? पाँच सौ पैंतालीस, ठीक है। तो ये वर्तमान में है और कुल सदस्य संख्या कितनी होती है? पाँच सौ बावन। उस राष्ट्रपति का नाम बताओ जो एक बार से अधिक कार्यकाल के लिए चुना गया। तो उसका नाम है आपका option number B, doctor Rajendra Prasad. Hima Das किस राज्य की रहने वाली हैं? हिमा दास क्या हैं? एक धावक हैं, यानी एक एथलीट हैं, ठीक है। और ये किस राज्य की रहने वाली हैं? ये है आपकी ऑप्शन नंबर डी, असम की। इसके साथ साथ आपको ये भी याद रखना है, इनका एक नाम है ढींग एक्सप्रेस। क्या नाम है? ढींग एक्सप्रेस, एक्सप्रेस। तो ढींग एक्सप्रेस के नाम से किसको जाना जाता है? हिमा दास को। अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? तो इसकी नियुक्ति करता है ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रपति।
पानीपत की तीसरी लड़ाई किसने जीती थी? जल्दी से इसका आंसर बताइए। तो ये जीती थी आपकी option number D Ahmad Shah Abdali ने। और किसको हराया था? इसने हराया था मराठा को, मराठाओं को, ठीक है। इकतीसवें सेट का पहला क्वेश्चन है, 1965 के युद्ध के दौरान भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? जल्दी से अपना आंसर बताइए। 1965 के युद्ध के दौरान भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? इसका राइट आंसर आपका है option number B Lal Bahadur Shastri. Durand cup किस खेल से संबंधित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए फुटबॉल से। भारत स्वतंत्र कब हुआ था? इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए 15 अगस्त 1947 को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पुलित्जर पुरस्कार संबंधित है। पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी पत्रकारिता के क्षेत्र में। 2022 का शीत ओलंपिक मेज़बानी का आयोजन करने वाला देश है। 2022 में शीत ओलंपिक की मेज़बानी कौन सा देश करेगा? तो ये करेगा आपका चीन। चीन के बीजिंग शहर में ये ओलंपिक खेले जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुसार विदेश नीति कौन से अनुच्छेद में होती है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। भारतीय संविधान के अनुसार विदेश नीति कौन से अनुच्छेद में होती है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद इक्यावन में। पुर्तगाली यात्री वास्को डी गामा जब भारत आए थे तो उस समय दिल्ली का शासक कौन था? जल्दी से अपना आंसर बताइए। पुर्तगाली यात्री भारत कब आया था? चौदह सौ अट्ठानबे में, और उनका नाम था वास्को डी गामा, और भारत के कालीकट पर ये पहुंचे थे, ठीक है। तो उस समय दिल्ली का शासक कौन था? तो ये थे आपके option number A Sikandar Shah. अगला क्वेश्चन है, ब्रिक्स में एस किससे संबंधित है?
ब्रिक्स में एस किससे संबंधित है? तो ब्रिक्स में बी है आपका ब्राज़ील, ब्राज़ील, आर आपका है रशिया, रशिया रूस, आई आपका है इंडिया, सी आपका है चाइना और एस आपका है South Africa, South Africa. Option number C इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी का जन्म कहाँ हुआ था? तो ये सभी को पता होगा, गुजरात के पोरबंदर नामक शहर में इनका जन्म हुआ था। और कब हुआ था? दो अक्टूबर, दो अक्टूबर अट्ठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में। कब हुआ था? दो अक्टूबर अट्ठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, बस्तर जिला किस राज्य में है? तो इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, छत्तीसगढ़ राज्य में। प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी पेले किस देश के हैं? प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी पेले किस देश के थे? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, ब्राज़ील के। अगला क्वेश्चन है, पूर्वोत्तर में अंग्रेजों ने सर्वप्रथम फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी, सूरत में। विद्युत से चलने वाली भारत में प्रथम रेलगाड़ी कौन से सन में चली थी? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना। कैसी रेलगाड़ी? विद्युत से चलने वाली रेलगाड़ी। कैसी रेलगाड़ी? विद्युत से चलने वाली रेलगाड़ी भारत में प्रथम किस सन में चली थी? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर डी, 1925 में। इसके साथ साथ भारत में जो पहली रेलगाड़ी चली थी वो चली थी सोलह अप्रैल, सोलह अप्रैल अट्ठारह सौ तिरपन में, ठीक है। और ये कहाँ से चली थी? मुंबई से थाने तक, ठीक है। कहाँ से कहाँ तक चली थी? मुंबई से थाने तक। और कब चली थी? सोलह अप्रैल अट्ठारह सौ तिरपन में। और विद्युत से यानी बिजली से चलने वाली जो पहली रेलगाड़ी चली थी वो 1925 में चली थी। सर्जिकल स्ट्राइक सितंबर 2016 के समय भारत का रक्षा मंत्री कौन था? तो ये थे आपके ऑप्शन नंबर बी, मनोहर पारिकर। अगला क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था? तो ये आपका हुआ था ऑप्शन नंबर सी, 1914 से लेकर 1918 तक। अगला सेट आपका है 32 और इसका पहला क्वेश्चन है, ऑस्कर पुरस्कार के क्षेत्र में योगदान के लिए दिया जाता है। ऑस्कर पुरस्कार किस क्षेत्र में योगदान के लिए दिया जाता है? तो ये दिया जाता है ऑप्शन नंबर ए, सिनेमा के क्षेत्र में योगदान के लिए। अगला क्वेश्चन है,
निम्नलिखित में से कौन कभी भारत का वित्त मंत्री नहीं रहा? इनमें से कौन कभी भी भारत का वित्त मंत्री नहीं रहा? तो ये थे आपके option number D Shri Kamal Nath. India Gate किस शहर में स्थित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। तो ये आपका स्थित है ऑप्शन नंबर बी दिल्ली में। खिलाड़ी जीव मिल्खा सिंह का संबंध किस खेल से है? जीव मिल्खा सिंह का संबंध किस खेल से है? तो इनका संबंध है गोल्फ से, ऑप्शन नंबर सी। भाषा केरल प्रदेश में बोली जाती है। कौन सी भाषा केरल प्रदेश में बोली जाती है? केरल राज्य में कौन सी भाषा बोली जाती है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए मलयालम। 2024 ओलंपिक खेलों का आयोजन में किया जाएगा। 2024 ओलंपिक खेलों का आयोजन किस देश में किया जाएगा या कहाँ पर किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर आपका है option number B Paris France में। भारत में किस राज्य की उच्चतम साक्षरता दर है? तो यह है आपकी ऑप्शन नंबर बी केरल की। भारतीय सशस्त्र सेनाओं के सर्वोच्च कमांडर कौन हैं? भारतीय सशस्त्र सेनाओं के सर्वोच्च कमांडर कौन हैं? तो ये आपके हैं ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रपति। अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय का नाम बताइए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय, इसका राइट आंसर आपका है option number A Rakesh Sharma, और ये आपके गए थे उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में। भारत के वर्तमान गृह मंत्री का नाम क्या है? तो इनका नाम है option number B Amit Shah. Amarkantak से किस नदी का उद्गम होता है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। अमरकंटक से किस नदी का उद्गम होता है? इसके सारे ऑप्शन गलत हैं। इसका राइट आंसर आपका है सोन तथा नर्मदा दोनों नदियों का उद्गम अमरकंटक पहाड़ियों से होता है। सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह टाउन कौन सा है? सिंधु घाटी सभ्यता में बंदरगाह कौन सी जगह पर था? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर डी लोथल में। दीपा करमारकर किस खेल से संबंधित हैं? जल्दी से अपना आंसर बताइए। दीपा करमारकर किस खेल से संबंधित हैं? तो ये संबंधित है आपकी ऑप्शन नंबर डी जिम्नास्टिक से। विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी कोलकाता में। भारत में चाय का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है?
जल्दी से अपना आंसर बताइए। भारत में चाय का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी, असम। अगला सेट है तैंतीस और इसका पहला क्वेश्चन है, अर्जुन अवार्ड दिया जाता है। अर्जुन अवार्ड किसको दिया जाता है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, विशिष्ट खिलाड़ियों को। कश्मीर घाटी का मुख्य शहर है। इनमें से कश्मीर घाटी का मुख्य शहर कौन सा है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी, श्रीनगर। किस देश को मध्य रात्रि के सूर्य का देश कहा जाता है? किस देश को मध्य रात्रि के सूरज का देश कहा जाता है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी, नॉर्वे को। सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, मुंडकोपनिषद से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हॉटलाइन क्या है? हॉटलाइंस क्या है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी, एक दूरसंचार कड़ी। बुल फाइटिंग किस देश का राष्ट्रीय खेल है? बुल फाइटिंग किस देश का राष्ट्रीय खेल है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी, स्पेन का। बिहू किस राज्य का परंपरागत नृत्य है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिहू किस राज्य का परंपरागत नृत्य है? तो ये नृत्य है आपका ऑप्शन नंबर बी, असम का। लंदन किस नदी के किनारे स्थित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर डी, थेम्स नदी के। नक्शे का प्रयोग क्या खोजने के में किया जाता है? नक्शे का प्रयोग क्या खोजने में किया जाता है? तो इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर डी, दूरी, दिशा, लंबाई, इन तीनों को खोजने में किया जाता है। भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर कौन है? तो ये है आपका ऑप्शन नंबर सी, भारत का राष्ट्रपति। विश्व में सबसे गहरा महासागर कौन सा है? ये क्वेश्चन भी रिपीटेड है। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, प्रशांत महासागर। भारत ने गोवा को पुर्तगालियों से कब आज़ाद करवाया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत ने गोवा को पुर्तगालियों से कब आज़ाद करवाया था? तो इन्होंने आज़ाद करवाया था ऑप्शन नंबर सी, 1961 में। पेरिस किस नदी के किनारे स्थित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। पेरिस किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये स्थित है आपका ऑप्शन नंबर ए, सीन नदी के किनारे पर। अगला क्वेश्चन है, नेशनल बोटेनिकल गार्डन किस शहर में स्थित है? नेशनल बोटेनिकल गार्डन कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है आपका ऑप्शन नंबर ए लखनऊ में। एच वन एन वन क्या है? तो ये आपका है option number C swine flu का वायरस। अगला सेट है चौंतीस और इसका पहला क्वेश्चन है, भारत में मुद्रा करेंसी की छपाई के द्वारा की जाती है। तो भारत में ऑप्शन नंबर सी भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा मुद्रा की छपाई की जाती है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जा सकता है? वह कौन सा अनुच्छेद है जिसके अंतर्गत राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है? तो ये अनुच्छेद है आपका ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। अगला क्वेश्चन है, सती प्रथा के उन्मूलन में अभूतपूर्व योगदान दिया। इनमें से किसने सती प्रथा के उन्मूलन में अभूतपूर्व योगदान दिया था? तो ये थे आपके option number B Raja Ram Mohan Roy. इन्होंने सती प्रथा के उन्मूलन में अभूतपूर्व योगदान दिया था। इंडियन सुपर लीग भारत में के खेल को प्रोत्साहन देने के लिए एक प्रयास है। तो यह है आपका ऑप्शन नंबर डी फुटबॉल के खेल को प्रोत्साहन देने के लिए एक प्रयास है। माउंट एवरेस्ट चढ़ने वाली भारत की प्रथम महिला थी। इनमें से माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली भारत की प्रथम महिला कौन थी? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर आपका है option number C Bachendri Pal. Bharat में आने वाले प्रथम ईसाई धर्म प्रचारक कौन थे? तो ये थे आपके option number A Saint Thomas. प्रदूषण नियंत्रण के लिए ऑड इवन पॉलिसी प्रायोगिक तौर पर 1 जनवरी से 15 जनवरी 2016 तक में लागू की गई थी। तो ये कहाँ पर लागू की गई थी? ये लागू की गई थी ऑप्शन नंबर सी नई दिल्ली में। वर्तमान के फारस को किस नाम से जाना जाता है? वर्तमान के फारस को किस नाम से जाना जाता है? तो इसको जाना जाता है ऑप्शन नंबर बी ईरान के नाम से। मद्रास का युद्ध कब हुआ था? मद्रास का युद्ध हुआ था ऑप्शन नंबर सी 1746 ईस्वी में। श्री वेंकटेश्वर स्वामी वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? श्री वेंकटेश्वर स्वामी वन्यजीव अभ्यारण्य आंध्र प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। भारतीय योजना आयोग का गठन कब हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
तो इसका गठन हुआ था ऑप्शन नंबर सी 1950 में। भारत में योजना आयोग को भंग कर 1 जनवरी 2015 से किस नए आयोग की स्थापना की गई? योजना आयोग को समाप्त कर किस नए आयोग की स्थापना की गई? तो ये आयोग था आपका ऑप्शन नंबर ए नीति आयोग। श्री अटल बिहारी वाजपेयी तथा मदन मोहन मालवीय को 2015 में भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान प्रदान किया गया था। तो भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान आपका है option number A Bharat Ratna. Major Dhyanchand राष्ट्रीय स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है आपका ऑप्शन नंबर ए नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा समाचार पत्र भारत का एक प्रमुख अंग्रेजी समाचार पत्र है? तो इनमें से जो है option number D Times of India Bharat का प्रमुख अंग्रेजी समाचार पत्र है। अगला सेट आपका है 35 और इसका पहला क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार कब शुरू किया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर आपका है option number A sorry option number B 1961 में। अर्जुन पुरस्कार 1961 में शुरू किया गया था। भारत में केंद्र शासित प्रदेशों की कुल संख्या कितनी है? तो भारत में केंद्र शासित प्रदेश टोटल है आपके आठ, ऑप्शन नंबर बी। भारतीय संविधान के निर्माता कौन हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निर्माता कौन हैं? तो ये है आपके ऑप्शन नंबर बी भीमराव अंबेडकर। किस नदी को नमक की नदी कहा जाता है? इनमें से कौन सी नदी है जिसको नमक की नदी के नाम से भी जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी लूनी नदी। भगवान महावीर का जन्म स्थान कहाँ है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। भगवान महावीर का जन्म ऑप्शन नंबर बी वैशाली में हुआ था। रघुवंश नामक पुस्तक किसने लिखी है? रघुवंश नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो ये है आपके ऑप्शन नंबर बी कालिदास। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, पंचशील पर किन दो देशों के हस्ताक्षर किए गए? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए भारत और चीन के, और ये हस्ताक्षर आपके हुए थे उन्नीस सौ चौवन में। 2024 ओलंपिक खेलों का आयोजन में किया जाएगा। ये क्वेश्चन अभी अभी आपको बताया है। इसका राइट आंसर आपका होगा option number B Paris, France में।
निम्नलिखित में से कौन सा त्योहार पैगंबर मोहम्मद के जन्मदिन पर मनाया जाता है? इनमें से कौन सा त्योहार पैगंबर मोहम्मद के जन्मदिन पर मनाया जाता है? तो ये त्योहार है आपका option number D, Eid ul Milad. Humayun का मकबरा कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आपका ऑप्शन नंबर बी, दिल्ली में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्न में से किस भारतीय नागरिक को नोबेल शांति पुरस्कार 2014 से सम्मानित किया गया था? तो ये किया गया था option number B, Kailash Satyarthi को। हजरत बल दरगाह में स्थित है। हजरत बल दरगाह कहाँ स्थित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर डी, श्रीनगर में। निम्न में से कौन सा देश का सर्वोच्च खेल पुरस्कार है? इनमें से कौन सा देश का सर्वोच्च खेल पुरस्कार है? तो इसका राइट आंसर आपका है option number C, Rajiv Gandhi Khel Ratna पुरस्कार। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? इनमें से भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? तो इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी, बाघ। स्वतंत्र भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्वतंत्र भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो ये थी आपकी option number C, Sarojini Naidu. और ये कहाँ की राज्यपाल थी? उत्तर प्रदेश की। अगला सेट है 36 और इसका पहला क्वेश्चन है, संशोधित मूल्यवर्धित कर का संबंध किससे है? मॉडिफाइड वैट का संबंध किससे है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, बिक्री कर से। अगला क्वेश्चन है, चोल साम्राज्य का अंत किसने किया? जल्दी से अपना आंसर बताइए। ये क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी, मलिक काफूर ने। और कहीं कहीं पे आपको इसका आंसर दिखेगा होयसल और यादव वंश ने इसका अंत किया था, ठीक है। तो यहाँ पे जो इसका राइट आंसर है वो है आपका option number C, Malik Kafur ने। महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन किस वर्ष शुरू किया था? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। असहयोग आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? इसकी शुरुआत हुई थी एक अगस्त, एक अगस्त 1920 में, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? इसका राइट आंसर आपका है option number B, Canberra. Australia की राजधानी क्या है? कैनबरा। ग्रीन पार्क स्टेडियम कहाँ स्थित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। ग्रीन पार्क स्टेडियम स्थित है आपका ऑप्शन नंबर ए, कानपुर में।
उन्नीसवां 2022 का एशियन खेल कहाँ खेला जाएगा? 2022 में एशियन खेल कहाँ खेले जाएंगे? तो ये खेले जाएंगे ऑप्शन नंबर डी हांगझो, चीन में। निम्न में से कौन सा जीव सबसे प्रथम अंतरिक्ष में भेजा गया? इनमें से कौन सा जीव सबसे पहले अंतरिक्ष में भेजा गया था? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी कुत्ता। इसके साथ साथ आपको इसका नाम भी याद रखना है। इस कुत्ते का नाम था लाइका। क्या नाम था? लाइका। ठीक है। मणिका बत्रा किस खेल से संबंधित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। मणिका बत्रा किस खेल से संबंधित हैं? इसका राइट आंसर है option number B table tennis से। भारत के द्वारा बनाया गया यूएवी का नाम क्या है? U UAV UAV इसका नाम क्या है? यूएवी का मतलब है unmanned unmanned aerial aerial vehicle, यानी इसको हम ड्रोन भी कह सकते हैं। ठीक है। तो भारत के द्वारा बनाया गया यूएवी का नाम क्या है? तो इसका नाम है ऑप्शन नंबर बी निशांत। फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना किसने बनाया था? जल्दी से अपना आंसर बताइए। फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना किसने बनवाया? तो ये बनवाया था ऑप्शन नंबर डी अकबर ने। और फतेहपुर सीकरी की जो स्थापना की थी ये किसने की थी? ये भी की थी अकबर ने। ठीक है। विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है ऑप्शन नंबर ए 28 फरवरी को। हॉटलाइन क्या है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। हॉटलाइन क्या है? तो ये है आपका ऑप्शन नंबर बी एक दूरसंचार कड़ी। बुल फाइटिंग किस देश का राष्ट्रीय खेल है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। ये क्वेश्चन शायद रिपीट हुआ है। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी स्पेन का। निम्नलिखित में से कौन सा त्योहार पैगंबर मोहम्मद के जन्मदिन पर मनाया जाता है? पैगंबर मोहम्मद के जन्मदिन पर कौन सा त्योहार मनाया जाता है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर डी ईद उल मिलाद।
अगला क्वेश्चन है, जल्लीकट्टू किस राज्य में मनाया जाता है? जल्लीकट्टू खेल किस राज्य में खेला जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर डी, तमिलनाडु में। अगला सेट है सैंतीस और इसका पहला क्वेश्चन है, सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? इनमें से सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, शुक्र। प्रथम महिला एयर मार्शल कौन थी? रिपीटेड क्वेश्चन है, जल्दी से अपना आंसर बताइए। प्रथम महिला एयर मार्शल कौन थी? ये थी आपकी ऑप्शन नंबर बी, पद्मावती बंदोपाध्याय। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, सुंदरबन किसके लिए प्रसिद्ध है? जल्दी से अपना आंसर बताइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सुंदरवन किसके लिए प्रसिद्ध है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी, बाघ के लिए। ठीक है, किसके लिए प्रसिद्ध है? बाघ के लिए। यूएनओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये क्वेश्चन मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, जल्दी से इसका आंसर बताइए। यूएनओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आपका option number D, New York USA में। और इसके साथ साथ यूएनओ की जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 को। ठीक है, इसको भी आपको याद रखना है। चंद्रमा पर, चंद्रमा पृथ्वी पर कितने दिनों में चक्कर पूर्ण करता है? यानी चंद्रमा पृथ्वी का कितने दिनों में चक्कर पूरा करता है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, लगभग 28 दिन में। ये पूरा करता है 27.3 दिन में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता थी, सिंधु सभ्यता कैसी थी? तो ये सभ्यता थी आपकी ऑप्शन नंबर बी, शहरी। सबसे अधिक गन्ना उत्पादक राज्य कौन सा है? इनमें से सबसे अधिक गन्ना उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो ये राज्य है आपका option number A, Uttar Pradesh. अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक साक्षरता किस राज्य में है? जल्दी से आंसर बताइए। सबसे अधिक साक्षरता वाला राज्य कौन सा है? तो ये है आपका ऑप्शन नंबर सी, केरल। राज्य में विधानसभा को कौन भंग करता है? राज्य में विधानसभा को कौन भंग करता है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, राज्यपाल। अगला क्वेश्चन है, भारत की सबसे लंबी न, लंबी सीमा किस देश की लगती है? भारत से सबसे लंबी सीमा किस देश की लगती है? तो ये लगती है आपकी ऑप्शन नंबर ए, बांग्लादेश की।
कोलकाता किस नदी के किनारे स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कोलकाता किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये स्थित है आपका ऑप्शन नंबर बी, हुगली नदी के। पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बयानबे में कहाँ शुरू हुआ था? जल्दी से अपना आंसर बताइए। पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बयानबे में कहाँ शुरू हुआ था? ये पहला पृथ्वी सम्मेलन था और ये कहाँ हुआ था? ये हुआ था आपका ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। सिलिकॉन वैली कहाँ है? विश्व की सिलिकॉन वैली कहाँ है? तो यह है आपकी ऑप्शन नंबर ए अमेरिका में। और भारत की जो सिलिकॉन वैली है वो किसे कहते हैं? वो कहते हैं आपका बेंगलुरु को। किसको कहते हैं? बेंगलुरु को। अगला क्वेश्चन है, अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक कौन थे? अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक कौन थे? तो ये थे आपके option number C sir sir Syed Mohammad Khan. Bangladesh की स्थापना कब हुई? जल्दी से आंसर बताइए। बांग्लादेश की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना हुई थी 26 मार्च 26 मार्च 1971 में, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। अगला सेट है अड़तीस और इसका पहला क्वेश्चन है, कोणार्क मंदिर कहाँ स्थित है? कोणार्क का सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जाता है। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी, उड़ीसा में। महाद्वीपों की संख्या कितनी है? जल्दी से आंसर बताइए। महाद्वीपों की कुल संख्या ऑप्शन नंबर बी सात है। अगला क्वेश्चन है, हुक किस खेल से संबंधित है? हुक शब्द किस खेल से संबंधित है? तो ये संबंधित है आपका ऑप्शन नंबर ए मुक्केबाजी से। किससे संबंधित है? मुक्केबाजी से। ज्वालामुखी मंदिर कहाँ स्थित है? जल्दी से आंसर बताइए। ज्वालामुखी मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आपका option number A Himachal Pradesh के कांगड़ा में। हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, वोट के लिए क्या ज़रूरी है? तो वोट के लिए ज़रूरी होता है ऑप्शन नंबर ए एज, ठीक है, अट्ठारह वर्ष से ऊपर की आयु आपकी होनी चाहिए। भूटान की राजधानी क्या है? इनमें से भूटान की राजधानी कौन सी है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी थिम्पू। अगला क्वेश्चन है, जनगणना किस अंतराल में होती है या कितने वर्षों के अंतराल में होती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये होती है आपकी ऑप्शन नंबर सी दस वर्षों के अंतराल में।
Indian military अकादमी कहाँ स्थित है? इंडियन मिलिट्री एकेडमी यानी आईएमए, आईएमए कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आपका ऑप्शन नंबर डी उत्तराखंड के देहरादून में। अबुल फजल किसके शासनकाल में आए थे या किसके काल में थे? अबुल फजल किसके शासनकाल में थे? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए अकबर के। म्यांमार किसका नाम है या म्यांमार किसका नाम था? ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी बर्मा का। बर्मा का नाम क्या था? म्यांमार। जवाहरलाल नेहरू का जन्म कब हुआ? जल्दी से आंसर बताइए। पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्म कब हुआ? तो इनका जन्म हुआ था ऑप्शन नंबर ए चौदह नवंबर अठारह सौ उन्नबे ईस्वी में। संविधान कब लागू हुआ? काफ़ी इजी क्वेश्चन है। संविधान लागू हुआ था आपका 26 जनवरी 1950 में। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। वोट देने के लिए उम्र होनी चाहिए, कितनी होनी चाहिए? ऑप्शन नंबर सी 18 वर्ष। ईरान की राजधानी है, तो ईरान की राजधानी है ऑप्शन नंबर बी तेहरान। निम्न में से खाद्य फसल कौन सी है? इनमें से खाद्य फसल कौन सी है? तो खाद्य फसल इनमें से है ऑप्शन नंबर डी मक्का। अगला सेट है उनचालीस और इसका पहला क्वेश्चन है उन्नीस सौ चौरानबे में दक्षिण अफ्रीका का पहला अश्वेत राष्ट्रपति कौन बना था? उन्नीस सौ चौरानबे में दक्षिण अफ्रीका का पहला अश्वेत राष्ट्रपति कौन बना था? तो ये बने थे option number A Nelson Mandela. इनको अफ्रीका का गांधी भी कहते हैं। आज़ाद भारत का पहला शिक्षा मंत्री कौन था या आज़ाद भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे? तो ये थे आपके ऑप्शन नंबर ए मौलाना अबुल कलाम। अगला क्वेश्चन है, किस मुगल बादशाह को अपने ही पुत्र ने कैद किया? इनमें से कौन सा मुगल बादशाह है जिसको उसके ही पुत्र ने कैद कर दिया था? तो ये बादशाह हैं आपके ऑप्शन नंबर बी शाहजहां, जिनको इनके पुत्र औरंगजेब ने कैद कर लिया था। राष्ट्रीय खेल कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी हॉकी।
परमाणु सिद्धांत की खोज किसने की या परमाणु सिद्धांत की खोज किसने की थी? इसका राइट आंसर आपका है option number D John Dalton ने। भारतीय इतिहास में किस युग को स्वर्ण युग के नाम से जाना जाता है? भारतीय इतिहास में किस युग को स्वर्ण युग के नाम से जाना जाता है? तो ये युग है आपका ऑप्शन नंबर बी गुप्त काल या गुप्त युग। वर्ष का सबसे लंबा दिन कौन सा है? पूरे वर्ष में सबसे लंबा दिन कौन सा होता है? तो ये आपका होता है ऑप्शन नंबर डी जून का, 21 जून। और सबसे छोटा दिन आपका होता है ऑप्शन नंबर ए 22 दिसंबर। 22 दिसंबर सबसे छोटा दिन और सबसे लंबा दिन कौन सा होता है? 21 जून। राज्यसभा को कौन भंग करता है या कर सकता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं, क्योंकि राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता। ठीक है, इसको भंग नहीं कर सकते हैं, जबकि इसके जो एक तिहाई सदस्य होते हैं वो प्रत्येक दो वर्ष के बाद सेवानिवृत्त होते हैं, प्रत्येक दो वर्ष बाद रिटायर होते हैं। ठीक है, इसको भंग नहीं किया जा सकता। फ्रांस की राजधानी कौन सी है? फ्रांस की राजधानी है option number B Paris. France की राजधानी क्या है? Option number B Paris. अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री का चुनाव होता है, प्रधानमंत्री का चुनाव होता है, प्रधानमंत्री का चुनाव कैसे होता है? तो इसका चुनाव होता है ऑप्शन नंबर ए लोकसभा के सदस्यों द्वारा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। श्रीलंका की राजधानी कहाँ है? श्रीलंका की राजधानी है, इसका राइट आंसर आपका है option number B Colombo. Sri Lanka की राजधानी क्या है? कोलंबो। अगला क्वेश्चन है, फतेहपुर सीकरी किसने बनवाया? अभी अभी मैंने आपको बताया था फतेहपुर सीकरी किसने बनवाया, तो ये बनवाया था ऑप्शन नंबर सी अकबर ने। अगला क्वेश्चन है, संसद के दो सत्रों के बीच कितना अंतराल होता है? तो इनके बीच अंतराल होता है ऑप्शन नंबर ए छः माह का। कितना होता है? छः माह का। गरबा कहाँ का लोक नृत्य है? तो गरबा नृत्य है आपका ऑप्शन नंबर सी गुजरात का। झारखंड में स्टील का सबसे बड़ा कारखाना कहाँ है? तो ये है आपका ऑप्शन नंबर ए जमशेदपुर में।
अगला सेट आपका है चालीस और इसका पहला क्वेश्चन है, वर्ष 2016 निम्न में से ओलंपिक में सर्वाधिक पद किस देश ने जीते? 2016 में ओलंपिक में सर्वाधिक पद किसने, पदक किसने जीते? तो ये जीते थे ऑप्शन नंबर बी अमेरिका ने, संयुक्त राज्य अमेरिका ने। किस क्षेत्र में हरित क्रांति भारत में सफल हुई? तो इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए गेहूं के क्षेत्र में। रंग भेद का अर्थ बताइए। रंग भेद का मतलब है जातीय भेद भाव। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मैकबेथ नाटक के लेखक कौन हैं? मैकबेथ नाटक किसने लिखा है? तो ये लिखा है शेक्सपियर ने। अमरकंटक से कौन सी नदी का उद्गम होता है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए क्योंकि इसके सारे ही आंसर गलत हैं। तो आप अपना आंसर बताइए, अमरकंटक पहाड़ियों से कौन सी नदी निकलती है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। तो यहाँ से आपकी निकलती है ऑप्शन नंबर ए और डी, नर्मदा और सोन, ये दोनों नदियाँ यहाँ से निकलती हैं। सबसे बड़ी मानव निर्मित झील कौन सी है? सबसे बड़ी झील जिसे मानव ने बनाया है, ठीक है, तो ये है आपकी option number D Govind Sagar, और ये कहाँ पर है? ये है आपका हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, शून्यकाल की अवधि लोकसभा में कितनी होती है? शून्यकाल की अवधि लोकसभा में कितनी होती है? इस जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी एक घंटे की, ठीक है। शून्यकाल की अवधि कितनी होती है? एक घंटे की। अगला क्वेश्चन है, यूएनओ की स्थापना किस वर्ष हुई थी? यूएनओ की स्थापना कब हुई थी? अभी अभी मैंने आपको बताया था यूएनओ यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशंस, इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है, ठीक है। दक्षिण गंगोत्री का संबंध इनमें से किससे है? दक्षिण गंगोत्री क्या है? ये भारत का पहला स्टेशन है, ठीक है, भारत का पहला स्टेशन, और ये कहाँ पर है? यह है आपका ऑप्शन नंबर सी अंटार्कटिका में। निम्न में से भारत किसका सदस्य नहीं है? इनमें से भारत किसका सदस्य नहीं है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए आसियान का, ठीक है, किसका सदस्य नहीं है? आसियान का। और आसियान की जो फुल फॉर्म है, आसियान, आसियान, ठीक है, इसकी जो फुल फॉर्म है वो है आपकी association, association for, association of south, south east, south east Asian nations, south east Asian, Asian nations, association of south east Asian nations, ठीक है। तो इसकी फुल फॉर्म भी आपको याद रखनी है। साथ साथ में जो आसियान है इसकी स्थापना कब हुई थी? आसियान की जो स्थापना है ये हुई थी आठ अगस्त, आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ में। कब हुई थी? आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ में। और इसका जो मुख्यालय है वो जकार्ता, जकार्ता इंडोनेशिया में इसका मुख्यालय है, इंडोनेशिया में इसका मुख्यालय है। तो इतनी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ से याद रखनी है। सबसे लंबी नदी कौन सी है? इनमें से सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो ये है आपकी ऑप्शन नंबर सी, नील नदी। और नील नदी कहाँ पर है? अफ्रीका में, ठीक है। भारत द्वारा स्वनिर्मित लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट का नाम क्या है? LCA, light combat aircraft का नाम क्या है? एलसीए, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है ऑप्शन नंबर डी, तेजस। अगला क्वेश्चन आपका है, लोथल किस काल का ऐतिहासिक स्थल है? तो ये है सिंधु घाटी सभ्यता के काल का एक ऐतिहासिक स्थल, यहाँ पर बंदरगाह मौजूद था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा कौन सी है? इनमें से ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा कौन सी है? तो यह है आपकी ऑप्शन नंबर ए, डॉलर। निम्न में से कौन भारत रत्न से सम्मानित नहीं है? इनमें से किसको भारत रत्न नहीं मिला था? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। इन सभी को जो है भारत रत्न प्रदान किया गया है, ठीक है, या मिल चुका है। अगला क्वेश्चन आपका, अगला सेट आपका है इकचालीस और इसका पहला क्वेश्चन है, बैंकॉक राजधानी है। बैंकॉक कहाँ की राजधानी है? तो बैंकॉक राजधानी है आपकी ऑप्शन नंबर बी, थाईलैंड की। कहाँ की है? ऑप्शन नंबर बी, थाईलैंड की। काला मोती के नाम से जाने जाते हैं, इनमें से किसे काला मोती के नाम से जाना जाता है? काला मोती या इस, इसको हम कह सकते हैं ब्लैक, ब्लैक पर्ल, ठीक है। तो ब्लैक पर्ल के नाम से किसे जाना जाता है? तो ये जाना जाता है ऑप्शन नंबर ए, पेले को। और ये कौन है? ये एक प्रसिद्ध फुटबॉलर थे, कहाँ के? ब्राज़ील के।
गंगटोक राजधानी है, गंगटोक किसकी राजधानी है? ऑप्शन नंबर बी सिक्किम की। चाय मुख्यतः पाई जाती है, चाय कैसे क्षेत्र में पाई जाती है? ऑप्शन नंबर सी पहाड़ी ढलानों पर। इनमें से कौन सी जोड़ी गलत है? इनमें से कौन सी जोड़ी गलत है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी मीनाक्षी मंदिर आंध्र प्रदेश में नहीं है। ये कहाँ पर स्थित है? मीनाक्षी मंदिर आपका स्थित है तमिलनाडु में। कहाँ पर है? तमिलनाडु में, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है। बाकी ये तीनों आपके क्या हैं? करेक्ट हैं। लोकसभा को कौन पाँच पाँच वर्ष की अवधि पूरा होने से पहले ही भंग कर सकता है? कहने का मतलब ये है कि लोकसभा को कौन भंग कर सकता है? तो इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी राष्ट्रपति प्रधानमंत्री के अनुमोदन पर। यहाँ पे वो अपने विवेक से उसको नस भंग नहीं कर सकता, तो ये वाला ऑप्शन यहाँ पे नहीं होगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर सी राष्ट्रपति कर तो सकता है लेकिन किसके अनुमोदन पर? प्रधानमंत्री के अनुमोदन पर। आईएमए स्थित है, अभी अभी आपको बताया था कहाँ पर स्थित है, देहरादून में। इंडियन इंडियन मिलिट्री एकेडमी कहाँ पर है? देहरादून में। बगीचों का शहर कहा जाता है, बगीचों का शहर, तो बगीचों का शहर कहते हैं, यहाँ पे इसके सारे ऑप्शन गलत हैं। बगीचों का जो शहर है वो कहते हैं कपूरथला, कपूरथला पंजाब को, ठीक है। इस कपूरथला को क्या कहते हैं? बगीचों का शहर कहते हैं। जबकि भारत का जो बगीचा है, भारत का बगीचा, भारत का बगीचा ये कहते हैं बेंगलुरु को। किसको कहते हैं? बेंगलुरु को। अगला क्वेश्चन है, जैन धर्म के प्रवर्तक कौन थे? इनमें से जैन धर्म के प्रवर्तक कौन थे? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर आपका है option number B Mahavir Swami, option number B. जब चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच में आ जाता है तो उस समय किस प्रकार का ग्रहण होता है? चंद्रमा, ये पृथ्वी और ये यहाँ पे आपका है सूर्य, ठीक है। जो चंद्रमा है वो पृथ्वी और सूर्य के बीच में आ जाता है। यहाँ पे ये पृथ्वी है और यहाँ पे आपका है सूर्य, ठीक है। तो इनके बीच में अगर चंद्रमा आता है तो कौन सा ग्रहण होता है? सूर्य ग्रहण। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, असम की राजधानी क्या है? तो असम की राजधानी क्या है? Option number C Dispur. Maharashtra के किस स्थान पर परमाणु ऊर्जा का केंद्र है? महाराष्ट्र के किस स्थान पर परमाणु ऊर्जा का केंद्र है? तो यह है आपका ऑप्शन नंबर ए तारापुर में।
संसद के ऊपरी सदन को क्या कहते हैं? संसद का जो ऊपरी सदन है उसको कहते हैं राज्यसभा, और जो सदन का निम्न सदन है, निम्न सदन, उसको कहते हैं लोकसभा। उसको क्या कहते हैं? लोकसभा। अगला क्वेश्चन है, कौन अपने अंगों को फिर से उगा सकता है? कौन अपने अंगों को फिर से उगा सकता है? तो इनमें से ऑप्शन नंबर सी छिपकली अपने अंगों को दोबारा से उगा सकती है। वीरता का सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? इनमें से वीरता का सर्वोच्च पुरस्कार है ऑप्शन नंबर ए परमवीर चक्र। अगला सेट है बयालीस और इसका पहला क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है ऑप्शन नंबर ए सात अप्रैल को। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? सात अप्रैल को। कोरबा तापधर्मी प्लांट किस राज्य में स्थित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। कोरबा तापधर्मी प्लांट किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है आपका ऑप्शन नंबर ए छत्तीसगढ़ में। कयाक एक प्रकार का क्या है? कयाक एक प्रकार की क्या है? ऑप्शन नंबर बी एक प्रकार की छोटी नाव होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, नासिक शहर किस नदी के किनारे पर स्थित है? जो नासिक शहर है वो किस नदी के तट पर स्थित है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी गोदावरी के तट पर। भारत का एकमात्र नौचालन प्रशिक्षण यान है। इनमें से भारत का एकमात्र नौचालन प्रशिक्षण यान है तो ये आपका है option number A I N S Tarangini. Next है, विश्व की सबसे लंबी नदी अमेज़न कहाँ से बहती है? विश्व की सबसे लंबी नदी या बड़ी नदी, ठीक है, सबसे बड़ी नदी अमेज़न कहाँ से बहती है? यहाँ पे लंबी नहीं होगा। सबसे लंबी नदी कौन सी है? नील नदी। और सबसे बड़ी नदी कौन सी है? अमेज़न। तो ये कहाँ से बहती है? ये आपकी बहती है दक्षिण अमेरिका से। संविधान की कौन सी सूची राजकीय भाषाओं से संबंधित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संविधान की कौन सी सूची राजकीय भाषाओं से संबंधित है? तो यह सूची है आपकी ऑप्शन नंबर सी आठवीं सूची। इसमें टोटल बाईस भाषाएं उल्लिखित हैं। ठीक है, कितनी भाषाएं उल्लिखित हैं? बाईस। इनमें से किसका संबंध बैडमिंटन से है?
इनमें से किस कप का संबंध बैडमिंटन से है? जल्दी से आंसर बताइए। इसका राइट आंसर आपका है option number D, Thomas cup का। भारतीय सेना के कितने कमान हैं? तो भारतीय सेना के टोटल सात कमान हैं। नालंदा विश्वविद्यालय का संबंध किस धर्म से है? तो इसका संबंध है ऑप्शन नंबर ए, बौद्ध धर्म से। भारत में अब 28 राज्य हो गए हैं, इसके अनुसार 28वां राज्य कौन सा है? तो इसके अनुसार 28वां राज्य है ऑप्शन नंबर डी, तेलंगाना। स्वतंत्र भारत की पहली महिला गवर्नर कौन थी? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत की पहली महिला गवर्नर कौन थी? तो ये थी आपकी option number C, Sarojini Naidu. अब आपको लाइव चैट में कमेंट करना है कि ये कौन से राज्य की गवर्नर बनी थी। गाइड पुस्तक के लेखक कौन थे? तो गाइड पुस्तक के लेखक थे option number B, R K Narayan. Sania Mirza किस खेल से संबंधित हैं? तो ये संबंधित हैं ऑप्शन नंबर ए, टेनिस के खेल से। अगला क्वेश्चन आपका है, पानीपत की पहली लड़ाई किसके बीच हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पानीपत की पहली लड़ाई किसके बीच हुई थी? ये लड़ाई हुई थी 1526 में और ये हुई थी ऑप्शन नंबर सी, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, जिसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को हरा दिया था। अगला सेट है तैंतालीस और इसका पहला क्वेश्चन है, आर्यों ने भारत में जिस इलाके में कब्जा किया था उसको क्या कहते हैं? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। आर्यों ने भारत में जिस इलाके पर कब्जा किया था उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं ऑप्शन नंबर ए, सप्त सिंधु। क्या कहते हैं? सप्त सिंधु। लोकसभा का नेता होता है, इनमें से लोकसभा का नेता कौन होता है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी, प्रधानमंत्री। मनुष्य द्वारा अपनाई गई पहली धातु कौन सी थी? इनमें से मनुष्य द्वारा अपनाई गई पहली धातु थी, तो ये धातु थी आपकी ऑप्शन नंबर बी, तांबा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भगवान बुद्ध की मृत्यु से संबंधित है, इनमें से किस जगह पर भगवान बुद्ध की मृत्यु हुई थी? जल्दी से आंसर बताइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कुशीनगर में। कहाँ पर हुई थी? कुशीनगर में। लखनऊ कौन सी नदी के किनारे पर स्थित है? जल्दी से आंसर बताइए। लखनऊ कौन सी नदी के किनारे पर स्थित है? तो ये स्थित है आपका ऑप्शन नंबर ए, गोमती नदी के।
चीन की मुद्रा क्या है? जल्दी से आंसर बताइए। इनमें से चीन की मुद्रा कौन सी है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। चीन की मुद्रा है रेन मिन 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 बी, रेन मिन बी, ठीक है, ये है चीन की मुद्रा रेन मिन बी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जानवर है जो सबसे पहले अंतरिक्ष में भेजा गया था? इनमें से कौन सा जानवर है जिसे अंतरिक्ष में सबसे पहले भेजा गया था? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए, कुत्ता। और इस कुत्ते का नाम क्या था? इसका नाम था लाइका, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, रिएक्टर स्केल से क्या मापा जाता है? जल्दी से आंसर बताइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये साइंस का क्वेश्चन है। रिएक्टर स्केल से क्या मापा जाता है? तो इससे मापते हैं ऑप्शन नंबर बी, भूकंप की तीव्रता। दक्षिण भारत की कौन सी नदी को दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है? जल्दी से अपना आंसर बताइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और साथ साथ में कंफ्यूजिंग क्वेश्चन भी ये होता है, ठीक है, तो जल्दी से अपना आंसर बताइए। तो दक्षिण भारत की गंगा कहते हैं ऑप्शन नंबर बी कावेरी को, ठीक है, किसको कहते हैं? कावेरी को। और एक सेम ऐसा ही नाम है दक्षिण गंगा, ठीक है, दक्षिण गंगा, इसमें केवल इतना ही है दक्षिण गंगा, ठीक है। तो दक्षिण गंगा कहते हैं आपका गोदावरी को, किसको कहते हैं? गोदावरी को, ठीक है। तो थोड़ा सा ये दोनों कंफ्यूज कर सकते हैं, ठीक है। दक्षिण भारत की गंगा आपकी है कावेरी और दक्षिण गंगा कौन सी है? गोदावरी, ये आपकी है दक्षिण गंगा, इसको आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत का सर्वोच्च सिविलियन पुरस्कार है। भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान क्या है या नागरिक पुरस्कार क्या है? तो ये आपका है option number D Bharat Ratna. कुल कितने महाद्वीप हैं? तो टोटल आपके हैं ऑप्शन नंबर बी सात महाद्वीप। इनमें से कौन सा अंतरिक्ष यान सबसे पहले अंतरिक्ष में गया था? निम्न में से कौन सा अंतरिक्ष यान सबसे पहले अंतरिक्ष में गया था? तो ये यान था आपका option number A Columbia. Mudumalai पुण्य स्थान कहाँ पर स्थित है? जल्दी से आंसर बताइए। मधुमलाई पुण्य स्थान कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी तमिलनाडु में। डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? तो ये संबंधित है आपका ऑप्शन नंबर ए फुटबॉल से। अगला क्वेश्चन है,
विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आपका ऑप्शन नंबर बी कोलकाता में। रिपीटेड क्वेश्चन है। अगला सेट आपका है चौवालीस और इसका पहला क्वेश्चन है, चुनाव आयोग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जल्दी से आंसर कीजिए। चुनाव आयोग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी नई दिल्ली में। राज्यसभा के उपसभापति का चुनाव कौन करता है? राज्यसभा के उपसभापति का चुनाव कौन करता है? तो इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी राज्यसभा। निम्न में से किस शहर को स्वर्ण मंदिर, सॉरी, निम्न में से किस शहर में स्वर्ण मंदिर स्थित है? इनमें से किस शहर में स्वर्ण मंदिर स्थित है? तो ये स्थित है आपका ऑप्शन नंबर सी अमृतसर में। अगला क्वेश्चन है, विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये महिला थी आपकी ऑप्शन नंबर सी श्रीमती मावो, श्री मावो भंडार नाइके। और ये कहाँ की प्रधानमंत्री थी? ये थी आपकी श्रीलंका की, श्रीलंका की प्रधानमंत्री, श्रीलंका। ठीक है, तो पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी? श्री मावो भंडार नाइके। और किस देश की थी? श्रीलंका की। अगला क्वेश्चन है, कामायनी के लेखक कौन हैं? जल्दी से आंसर बताइए। कामायनी के लेखक कौन हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कामायनी के लेखक हैं option number C Jaishankar Prasad. Nightingale of India के नाम से कौन प्रसिद्ध थी? जल्दी से अपना आंसर बताइए। नाइटिंगेल ऑफ इंडिया के नाम से कौन प्रसिद्ध थी? तो ये प्रसिद्ध थी आपकी option number C Sarojini Naidu. इसके साथ साथ ये क्या थी? भारत की पहली महिला राज्यपाल भी ये बनी थी। और किस राज्य की बनी थी? उत्तर प्रदेश की। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्न में वर्तमान में तमिलनाडु में किस पार्टी का शासन है? इनमें से वर्तमान में तमिलनाडु में किस पार्टी का शासन है? तो इसका राइट आंसर आपका है option number D A I A D M K का। संतोष ट्रॉफी संबंधित है। जल्दी से अपना आंसर बताइए। संतोष ट्रॉफी का संबंध किससे है?
होगा ऑप्शन नंबर ए फुटबॉल से। संतोष ट्रॉफी का संबंध किससे है? फुटबॉल से। भारत का पहला नाभिकीय शक्ति स्टेशन कहाँ पर स्थित है? भारत का पहला नाभिकीय स्टेशन कहाँ पर स्थित है? शक्ति स्टेशन कहाँ पर स्थित है? तो यह स्थित है आपका option number C Tarapur, Maharashtra में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से देश का लिखित संविधान नहीं है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनमें से किस देश का लिखित संविधान नहीं है? तो ये देश है आपका ऑप्शन नंबर ए इंग्लैंड। अगला क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो स्थित है, ये कहाँ पर स्थित है? ये आपका है ऑप्शन नंबर सी सिंध में। हजारीबाग नेशनल पार्क स्थित है, हजारीबाग राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है आपका ऑप्शन नंबर सी झारखंड में। मुगल साम्राज्य की दरबारी भाषा थी, मुगल साम्राज्य की दरबारी भाषा फारसी यानी पार्सियन थी। अगला क्वेश्चन है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन कहाँ हुआ था? प्रथम गोलमेज सम्मेलन कहाँ पर हुआ था? तो ये आपका हुआ था ऑप्शन नंबर सी लंदन में। और कब हुआ था? 1930 में। कब हुआ था? 1930 में। अगला क्वेश्चन है, द इनविजिबल मैन के लेखक कौन हैं? जल्दी से अपना आंसर बताइए। द इनविजिबल मैन के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक हैं एच जी वेल्स। अगला सेट आपका है 45 और इसका पहला क्वेश्चन है, पहला परमाणु बम 1945 में किस शहर पर गिराया गया था? जल्दी से अपना आंसर बताइए। पहला परमाणु बम किस शहर पर गिराया गया था? तो यह आपका गिराया गया था ऑप्शन नंबर ए हिरोशिमा पर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, पागल कुत्ते के काटने पर होने वाली बीमारी है, इनमें से पागल कुत्ते के काटने से कौन सी बीमारी होती है? तो ये आपकी होती है ऑप्शन नंबर बी रेबीज। कौन सी बीमारी होती है? रेबीज। पाकिस्तान की राजधानी है, इनमें से पाकिस्तान की राजधानी कौन सी है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए इस्लामाबाद। अगला क्वेश्चन है, भारत में परमाणु ऊर्जा के पिता के नाम से किसे जाना जाता है या परमाणु ऊर्जा का जनक किसे जाना किसे कहते हैं? तो ये कहते हैं आपका option number A doctor Homi Jehangir Bhabha को। अगला क्वेश्चन है, भारत द्वारा छोड़ा गया सबसे पहला उपग्रह कौन सा है? भारत ने सबसे पहले कौन सा उपग्रह छोड़ा था? तो ये उपग्रह था आपका ऑप्शन नंबर डी आर्यभट्ट।
पानीपत का प्रथम युद्ध किसके बीच हुआ था? इससे पहले आप मुझे बताइए ये युद्ध कब हुआ था? ये हुआ था आपका 1526 में और बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य ये युद्ध लड़ा गया था। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। डीडीटी क्या है? तो ये एक प्रकार का कीटनाशक है। हमारा राष्ट्रीय पशु बाघ है, ऑप्शन नंबर डी। लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? तो इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। लोकसभा की जो अधिकतम संख्या होती है वो होती है आपकी पाँच सौ बावन। कितनी होती है? पाँच सौ बावन। अगर ये आपसे पूछता कि वर्तमान में लोकसभा में कितने सदस्य हैं तो इसका राइट आंसर आपका होता ऑप्शन नंबर बी पाँच सौ पैंतालीस। लेकिन इसने पूछा है अधिकतम संख्या, तो वो कितनी होती है? पाँच सौ बावन। ठीक है, बिरजू महाराज का नाम किस लिए जाना जाता है? जल्दी से आंसर बताइए। बिरजू महाराज का नाम किस लिए जाना जाता है? तो ये जाना जाता है ऑप्शन नंबर सी, कथक नृत्य के लिए। अगला क्वेश्चन है, सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? तो ये महाद्वीप है आपका ऑप्शन नंबर ए, ऑस्ट्रेलिया। भारत के झंडे में कितनी तीलियां हैं? ये सभी को पता होगा, ऑप्शन नंबर डी 24। सेना दिवस किस दिन मनाया जाता है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है ऑप्शन नंबर सी 15 जनवरी को। अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम भारतीय है, इनमें से अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम भारतीय कौन है? तो ये आपके हैं option number A Rakesh Sharma. और ये कब गए थे? उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद गौरी कहाँ का शासक था? जल्दी से अपना आंसर बताइए। मोहम्मद गौरी कहाँ का शासक था? तो ये शासक था आपका ऑप्शन नंबर सी अफगानिस्तान का। अगला सेट है छियालीस और इसका पहला क्वेश्चन है, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी है? राज्यसभा का, यहाँ पे क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी है? तो राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए आयु है न्यूनतम तीस वर्ष और लोकसभा का अगर सदस्य बनना है तो उसके लिए पच्चीस वर्ष। यह है लोकसभा के लिए, लोकसभा, और तीस वर्ष है राज्यसभा के लिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन है,
दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से अपना आंसर बताइए। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? ये दिया था आपका option number B Subhash Chandra Bose ने। भारत द्वारा भेजा गया पहला उपग्रह कौन सा था? भारत द्वारा भेजा गया पहला उपग्रह था option number B Aryabhata. Srinagar शहर किस नदी के किनारे बसा है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट कीजिए। श्रीनगर शहर किस नदी के किनारे बसा है? तो ये बसा है ऑप्शन नंबर सी झेलम नदी के किनारे। इराक की मुद्रा क्या है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। इराक की मुद्रा, तो इराक की मुद्रा है दीनार, option number B. Nehru cup किस खेल से संबंधित है? नेहरू कप का संबंध किस खेल से है? तो ये है आपका ऑप्शन नंबर बी फुटबॉल से। भारत में पहली भूमिगत मेट्रो रेल सेवा किस शहर में शुरू हुई? जल्दी से अपना आंसर बताइए। भारत में पहली भूमिगत मेट्रो रेल सेवा किस शहर में शुरू हुई? भूमिगत मेट्रो रेल सेवा किस शहर में प्रारंभ हुई थी? तो ये शहर है आपका ऑप्शन नंबर ए कलकत्ता। बाल दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है ऑप्शन नंबर बी चौदह नवंबर को। कांडला बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। कांडला बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है आपका ऑप्शन नंबर बी गुजरात राज्य में। कौन सा ग्रह आकार और द्रव्यमान में लगभग पृथ्वी के समान है? जल्दी से अपना आंसर बताइए। कौन सा ग्रह आकार और द्रव्यमान में लगभग पृथ्वी के समान है? तो ये ग्रह है आपका ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। कौन सा ग्रह है? शुक्र ग्रह। कौन सा है? शुक्र ग्रह। ठीक है। उस्ताद जाकिर हुसैन किस वाद्य यंत्र से जुड़े हुए हैं? उस्ताद जाकिर हुसैन किस वाद्य यंत्र से जुड़े हुए हैं? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए तबले से। निम्न में से किस राज्य में समुद्र तट नहीं है? इनमें से कौन से राज्य में समुद्र तट नहीं है? तो ये राज्य आपका है मिजोरम, यहाँ पर समुद्र तट नहीं है। राज्यसभा का सभापति कौन होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो ये होता है आपका ऑप्शन नंबर ए उपराष्ट्रपति।
आधुनिक ओलंपिक खेल कब शुरू हुए थे? जल्दी से आंसर बताइए। आधुनिक ओलंपिक खेल कब शुरू हुए थे? तो ये शुरू हुए थे आपके ऑप्शन नंबर सी अट्ठारह सौ छियानबे ईस्वी में। और ये कहाँ शुरू हुए थे? यूनान की राजधानी, यूनान की राजधानी की राजधानी एथेंस में। कहाँ पर? एथेंस में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कपास की खेती के लिए सबसे अच्छी मिट्टी होती है? तो इसके लिए होती है ऑप्शन नंबर सी, काली मिट्टी सबसे उपयुक्त होती है। अगला सेट सैंतालीस और इसका पहला क्वेश्चन, स्वतंत्रता से पूर्व गोवा पर किसका शासन था या गोवा पर किसका अधिकार था? तो इस पर था ऑप्शन नंबर ए पुर्तगालियों का, ठीक है। किसका था? पुर्तगालियों का। और गोवा कब आज़ाद हुआ था? उन्नीस सौ इकसठ में, ठीक है। कब आज़ाद हुआ था? उन्नीस सौ इकसठ में। भारतीय मानक समय सन में प्रारंभ हुआ था। भारतीय मानक समय किस सन में प्रारंभ हुआ था? तो ये हुआ था ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ छह में। अगला क्वेश्चन है, कुमारी अर्पणा पोपट किस खेल से संबंधित हैं? तो ये संबंधित है आपकी ऑप्शन नंबर सी बैडमिंटन से। असहयोग आंदोलन के नेता कौन थे? जल्दी से अपना आंसर बताइए और लाइव चैट में आंसर कीजिए कि असहयोग आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी। तो इसकी शुरुआत हुई थी एक अगस्त, एक अगस्त उन्नीस सौ बीस में, ठीक है। और इसके जो प्रमुख नेता थे वो कौन थे? महात्मा गांधी। भारत का राष्ट्रीय फूल है, इनमें से भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? तो ये आपका है ऑप्शन नंबर ए कमल। गौतम बुद्ध के जन्म से संबंधित स्थान है। गौतम बुद्ध का जन्म किस स्थान पर हुआ था? तो ये हुआ था आपका ऑप्शन नंबर ए लुम्बिनी में। पश्चिम बंगाल की राजधानी कहाँ है? पश्चिम बंगाल की राजधानी, तो पश्चिम बंगाल की राजधानी है ऑप्शन नंबर सी कोलकाता। अगला क्वेश्चन है, किसने घोषणा की कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा? ये कथन किसका है या ये घोषणा किसने की है? तो ये घोषणा की थी ऑप्शन नंबर ए बाल गंगाधर तिलक ने। H one N one virus बीमारी को फैलाता है, तो ये फैलाता है आपका option number C swine flu को।
निम्न में से कौन सा जानवर मीन राशि से संबंधित है? तो मीन राशि से संबंधित है ऑप्शन नंबर ए मछली। भारत में कौन से अन्न की सबसे अधिक पैदावार होती है? जल्दी से आंसर बताइए। भारत में कौन से अन्न की पैदावार सर्वाधिक होती है? तो ये होती है ऑप्शन नंबर ए चावल की। डाक पते में उपयोग किए जाने वाले पिन नंबर का विस्तारित रूप या फुल फॉर्म है। तो पिन नंबर की फुल फॉर्म है option number B postal index number. Sikh धर्म की धार्मिक पुस्तक है। इनमें से सिख धर्म की धार्मिक पुस्तक कौन सी है? तो इनकी जो धार्मिक पुस्तक है वो है गुरु ग्रंथ साहिब। मछली सांस लेती है। मछली किससे सांस लेती है? ऑप्शन नंबर डी गिल्स या गलफड़ों से। किससे? गिल्स या गलफड़ों से। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, मणिपुर की राजधानी कहाँ है? तो मणिपुर की राजधानी है ऑप्शन नंबर बी इम्फाल। कहाँ है? इम्फाल। अगला क्वेश्चन है, सॉरी अगला सेट आपका है सेट 48 और इसका पहला क्वेश्चन है, सबसे पहला छाता किस देश ने बनाया था? जल्दी से अपना आंसर बताइए। सबसे पहला छाता किस देश ने बनाया था? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी चीन ने। किसने बनाया था? चीन ने। अगला क्वेश्चन है, सिकंदर महान भारत कब आया था? जल्दी से आंसर बताइए। सिकंदर महान भारत कब आया था? ये आया था ऑप्शन नंबर डी 326 बीसी में। महाभारत में अर्जुन पुत्र थे। महाभारत में अर्जुन किसके पुत्र थे? तो ये थे आपके ऑप्शन नंबर बी पांडु के। अगला क्वेश्चन है, अन्ना हजारे किस राज्य के रहने वाले हैं? जल्दी से आंसर बताइए। अन्ना हजारे किस राज्य के रहने वाले हैं? तो ये रहने वाले हैं ऑप्शन नंबर ए महाराष्ट्र राज्य के। लगान फिल्म किस खेल से संबंधित है? तो ये संबंधित है ऑप्शन नंबर ए क्रिकेट के खेल से। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो ये हुआ था आपका ऑप्शन नंबर बी 13 अप्रैल 1919 में। ये क्वेश्चन रिपीटेड है। लज्जा नामक किताब की लेखिका का नाम बताइए। तो लज्जा नामक जो बुक है वो लिखी है आपकी option number B Taslima Nasreen ने।
श्रीहरिकोटा किस राज्य में स्थित है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर सी आंध्र प्रदेश में। राष्ट्रीय रक्षा अकेडमी कहाँ पर स्थित है? तो राष्ट्रीय रक्षा अकेडमी स्थित है आपकी option number C Khadakwasla Maharashtra में। अगला क्वेश्चन है, हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? तो हीराकुंड बांध आपका है ऑप्शन नंबर ए उड़ीसा राज्य में, और कौन सी नदी पर है? यह है आपका महानदी पर। किस पर है? महानदी पर। 2024 में होने वाले ओलंपिक कहाँ होंगे? जल्दी से आंसर बताइए। तो ये आपके होंगे option number D Paris France में। सऊदी अरब की मुद्रा क्या है? सऊदी अरब की मुद्रा क्या है? तो इसकी मुद्रा है ऑप्शन नंबर सी रियाल। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाला यंत्र को क्या कहते हैं? करने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं ऑप्शन नंबर ए डायनेमो। पांच रंग का झंडा किस देश का है? पांच रंगों वाला झंडा किस देश का है? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर ए पुर्तगाल का। वर्ष का सबसे छोटा दिन कौन सा है? तो सबसे छोटा दिन होता है ऑप्शन नंबर डी 22 दिसंबर, और सबसे बड़ा जो दिन होता है वो 21 जून का होता है। अगला सेट है उनपचास और इसका पहला क्वेश्चन है, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? जल्दी से अपना आंसर बताइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? इसका राइट आंसर आपका है option number C Swami Dayanand Saraswati ने। पेरिस शहर किस नदी के किनारे पर स्थित है? पेरिस शहर किस नदी के किनारे स्थित है? तो यह है सीन नदी के किनारे पर। पंचमहल किस शहर में स्थित है? पंचमहल कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है आपका option number C Fatehpur Sikri में। अगला क्वेश्चन है, नालंदा विश्वविद्यालय का संबंध किससे है? जल्दी से आंसर बताइए, नालंदा विश्वविद्यालय का संबंध किससे है? तो इसका संबंध है आपका ऑप्शन नंबर डी बौद्ध धर्म से।
अगला क्वेश्चन है, सरदार सरोवर परियोजना किस नदी से संबंधित है? सरदार सरोवर परियोजना किस नदी से संबंधित है? तो ये संबंधित है ऑप्शन नंबर बी नर्मदा नदी से, ठीक है। और ये कहाँ पर स्थित है? गुजरात में। निम्नलिखित में से कौन सा अप्रत्यक्ष कर है? इनमें से कौन सा अप्रत्यक्ष कर है? तो इनमें से बिक्री कर, सेल टैक्स एक इनडायरेक्ट टैक्स है। लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है आपका ऑप्शन नंबर ए हैदराबाद में। दक्षिणेश्वर मंदिर, दक्षिणेश्वर काली मंदिर कहाँ स्थित है? दक्षिणेश्वर काली मंदिर ये कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है ऑप्शन नंबर डी कोलकाता में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फ्रंटियर गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? फ्रंटियर गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? तो ये जाना जाता है option number C Abdul Ghaffar Khan को। मालगुड़ी डेज पुस्तक के लेखक कौन हैं? मालगुड़ी डेज पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक हैं option number B R K Narayan. 2022 का राष्ट्रमंडल खेल कहाँ आयोजित होगा? 2022 में राष्ट्रमंडल खेल कहाँ आयोजित होंगे? तो ये होंगे option number A Birmingham England में। तीर्थ स्थल ऋषिकेश किस नदी के किनारे स्थित है? तीर्थ स्थल ऋषिकेश किस नदी के किनारे पर स्थित है? जल्दी से आंसर कमेंट कीजिए। तीर्थ स्थल ऋषिकेश किस नदी के किनारे स्थित है? तो यह स्थित है ऑप्शन नंबर बी गंगा के। अगला क्वेश्चन है, केदारनाथ मंदिर किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये प्रसिद्ध है ऑप्शन नंबर बी भगवान शिव के लिए। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य की सीमा किन देशों से जुड़ी हुई है? तो उत्तराखंड राज्य की सीमा तिब्बत और नेपाल से जुड़ी हुई है। निम्न में से किसने भारत पर सबसे पहला आक्रमण किया था? इनमें से भारत पर सबसे पहला आक्रमण किसने किया था? इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी अरबियों ने।
अगला सेट आपका है पचास और इसका पहला क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? ये क्वेश्चन तीन बार रिपीट हो चुका है अभी अभी। इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी, तेरह अप्रैल 1919 में। अगला क्वेश्चन है, लज्जा नामक किताब की लेखिका का नाम क्या है? लज्जा नामक बुक किसने लिखी थी? तो ये लिखी है option number B, option number B Taslima Nasreen ने। आगरा से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरता है? इसका राइट आंसर आपका है option number A N H two. राष्ट्रीय रक्षा अकेडमी कहाँ स्थित है? अभी अभी आपको बताया है कहाँ पर स्थित है, महाराष्ट्र के खड़गवासला में। एनी बेसेंट द्वारा चलाया गया आंदोलन कौन सा था? एनी बेसेंट द्वारा चलाया गया आंदोलन कौन सा था? तो ये आंदोलन था option number C, home rule आंदोलन। अगला क्वेश्चन है, नीरज चोपड़ा किस खेल से संबंधित हैं? तो ये संबंधित हैं option number B, javelin throw से। सऊदी अरब की मुद्रा क्या है? सऊदी अरब की मुद्रा क्या है? तो सऊदी अरब की मुद्रा है ऑप्शन नंबर बी, सी, रियाल। वेदों में सबसे पुराना वेद कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सबसे पुराना जो वेद है वो है आपका ऋग्वेद। पंडित शिवकुमार शर्मा का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? पंडित शिवकुमार शर्मा का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो इनका संबंध है ऑप्शन नंबर डी, संतूर से। लोकसभा का सदस्य होने के लिए न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए? तो इसका राइट आंसर आपका है ऑप्शन नंबर बी, पच्चीस वर्ष। लोकसभा के लिए पच्चीस वर्ष और राज्यसभा के लिए आयु होनी चाहिए, राज्यसभा के लिए, राज्यसभा के लिए आयु होनी चाहिए आपकी तीस वर्ष। अगला क्वेश्चन है, रंगास्वामी कप किस खेल से संबंधित है? Rangaswamy cup option number C, hockey खेल से संबंधित है। पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटने वाली काल्पनिक रेखा का नाम क्या है? पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटने वाली काल्पनिक रेखा का नाम क्या है? तो इसका नाम है ऑप्शन नंबर बी, भूमध्य रेखा या इक्वेटर। एवरेस्ट पर विजय प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। एवरेस्ट पर विजय प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला थी option number A, Bachendri Pal. और ये कब चढ़ी थी एवरेस्ट पे? ये चढ़ी थी उन्नीस सौ चौरासी में। और ये कौन से राज्य से बिलोंग करती हैं? उत्तराखंड से। ठीक है, उत्तराखंड से। अगला क्वेश्चन है, दार्जिलिंग किस राज्य में स्थित है? तो दार्जिलिंग स्थित है आपका ऑप्शन नंबर बी पश्चिम बंगाल में। अगला क्वेश्चन है, तिरंगे झंडे के अशोक चक्र में तीलियों की संख्या कितनी है? तो इसमें तीलियों की संख्या है ऑप्शन नंबर सी चौबीस। ये थी आपकी पूरे पचास सेट की gk. उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। जब भी आपका कोई एग्ज़ाम होता है उससे पहले इस वीडियो को एक या दो बार देखकर ज़रूर जाएं, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। चलिए साइनिंग आउट।